So welcome to Shukla study point, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे राजनीति शास्त्र अर्थात political science के Paper-2 के बारे में, जो कि b.a 3rd year से संबंध रखता होगा, अर्थात b.a तृतीय वर्ष के छात्र छात्राओं के लिए लेक्चर मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। कहने का मतलब ये है कि आज के वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे, अ, मॉडल पेपर के बारे में, जो कि 2022 का मॉडल पेपर होगा, अर्थात आपकी परीक्षा में 2022 में कैसे प्रश्न आएंगे उसको आपको बताने का प्रयास किया जाएगा। Paper-2 से, Paper-2 का नाम आपके क्या है? Paper-2 का नाम है bharatiye rajnitik vichar अर्थात indian political thought. Indian political thought से किस प्रकार से प्रश्न बनते हैं b.a तृतीय वर्ष में अर्थात b.a 3rd year में, वो आपको बताने का प्रयास करूंगा। तो जो आप अगर b.a 3rd year में हैं, आपने राजनीति शास्त्र विषय वस्तु ले रखा है, तो आपका जो Paper-1 है उसका नाम है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अर्थात लोक प्रशासन के सिद्धांत। तो लोक प्रशासन के सिद्धांत की वीडियो आपको पहले से हमने अवेलेबल करवा दी, उसको अगर नहीं देखा है तो उसका मॉडल पेपर आप लोग देख लीजिएगा। अब ये आपको मॉडल पेपर मैं एक एक वीडियो दे रहा हूँ ताकि आप जो है इसी वीडियो को अगर अच्छे तरीके से देख लेंगे तो लगभग आपका सारा का सारा डाउट्स क्लियर हो जाएगा और बहुत सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप पाएंगे। तो निश्चित तौर पर आप जो है अगर यहाँ पर आप लगभग एक घंटे मेरे साथ बने रहते हैं तो आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी और पूरे के पूरे पेपर को एक ही वीडियो के अंतर्गत कवर करने का प्रयास मेरे द्वारा किया जाएगा। आप सभी लोगों का ध्यान आकर्षित करने का प्रयास मैं करता रहूँगा। आप लोग निश्चित तौर पर, अ, यहाँ पर आए हैं तो सफल होकर के ही जाएंगे, आपको अच्छे अंक प्राप्त होंगे। ये दिलासा शुक्ला स्टडी पॉइंट लगातार आपको दिलाता रहा है और आपको लगातार अच्छे अंक भी दिलवाया है। आप जो है हमारे, अ, स्टूडेंट्स ने लगभग, अ, जो है, अ, 80% से ऊपर नंबर प्रा-, जो है प्राप्त किए हैं पिछले वर्ष में, और यहीं से पढ़ करके वो अच्छे तरीके से अच्छे नंबर लाए हैं। तो आपको बता दें मेरे प्यारे दोस्तों कि आप अपना धैर्य बनाएं, शुक्ला स्टडी पॉइंट पर विश्वास करें। आसानी से बस इस वीडियो को अंत तक आपको देखना है, अर्थात इस सेशन को आप तक आपको लास्ट तक अटेंड करना है। और आपको ये भी बता दूं कि ये 2022 की परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है ही, आने वाली जो 23 की परीक्षा होगी उसके लिए भी इंपॉर्टेंट होगा यह। ओके, और आप बात करेंगे भारतीय राजनीतिक विचार, और यहाँ से मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आंसर है, जो कि पिछले 5 वर्षों में लगातार ऐसे प्रश्न, अ, जो है बन रहे हैं, उन, उन प्रश्नों को हमने इसमें अ, स्थान दिया है, और जो 2022 में बन सकते हैं उनको हमने खास करके स्थान दिया है और उनके आंसर को भी बताने का प्रयास यहाँ पर किया जाएगा। चलिए प्रारंभ करते हैं, अ, जो है कक्षा को बिना समय गंवाए हुए। आसानी से हम हर एक मुद्दे को समझेंगे। यहाँ पर देखिए, अ, जो है b.a 3rd year राजनीति विज्ञान political science, ठीक है, Paper-2 भारतीय राजनीतिक विचार हिंदी में, अंग्रेजी में बोले तो indian political thought कहा जाता है इसको, ठीक। अब मॉडल पेपर है ये 2022 का और आने वाली परीक्षा के लिए भी हो सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आंसर्स में रखे गए हैं। आइए अब हम बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों कि कैसे कैसे एग्जाम से प्रश्न यहाँ से पूछे जाने हैं और आखिरकार, अ, जो है चाहे जो भी मॉडल पेपर हो, लिखित वाला मॉडल पेपर मैं बताने का प्रयास करूंगा, और चाहे जैसा भी आपका पेपर होने वाला हो, आपको बता दूं मॉडल आपका चाहे जैसा हो, आपके यहाँ पर हमने 10 लघुत्तरीय प्रश्नों को यहाँ पर रखा है, 10 अति लघुत्तरीय प्रश्नों को रखा और 5 यहाँ पर हमने दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को रखा है। तो इस प्रकार से आपका अगर अति लघुत्तरीय का जो भी जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे तो 10 ये बता देंगे आपका क-, तैयार हो जाएगा।
दस लघु उत्तरीय का भी आपका तैयार हो जाएगा इसी से। पाँच अगर आपने दीर्घ उत्तरीय का जो है प्रश्नों को तैयार कर लिया, निश्चित तौर पर वहीं से सारी चीज़ें आएंगी। ओके, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आखिरकार कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे। जो प्रश्न आपसे जो है खंड आ में आएंगे, अलग-अलग विश्वविद्यालय खंड आ में जो है कोई कोई दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछते हैं, ये अलग की बातें हैं। हालांकि प्रश्न जो होंगे आपके सब यही के ही आएंगे, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। मैं यहाँ पर जो Model Paper आपको बता रहा हूँ, इसमें हमने दस अति लघु उत्तरीय को रखा है, जिनको और अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को आपको बता दें कि पचास शब्दों में लिखने के लिए बोलेगा और वहाँ पर आपको सभी प्रश्न करने होंगे, ये बात भी ध्यान रखेंगे। और जो लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे उनको आपको दो सौ शब्दों में लिखने के लिए बोलेगा, और जो दीर्घ उत्तरीय होंगे उनको मतलब पाँच सौ शब्दों में, और कोई कोई विश्वविद्यालय है जो कि एक हज़ार शब्दों में जो है लिखने के लिए बोलता है, तो एक हज़ार लिखने के लिए बोलेगा तो आपको जो है ज़्यादा प्रश्न नहीं बोलेगा करने के लिए, और पाँच सौ वालों को लिए दो प्रश्न वहाँ से करने के लिए अनिवार्य होते हैं। एक हज़ार वाले अगर दो प्रश्न वहाँ पर अगर देंगे आपको करने के लिए तो जो है लघु उत्तरीय प्रश्नों की संख्या कम कर देगा, या अति लघु उत्तरीय प्रश्न उसमें नहीं होंगे, इस प्रकार से देगा। ठीक है, तो आप परेशान मत होइएगा। मॉडल जो होगा वो अपने अपने हिसाब से यूनिवर्सिटी सेट करते हैं, लेकिन ये प्रश्न जो हैं ये सभी विश्वविद्यालयों को हमने देख करके आपका ये Model Paper बनाया है। तो निश्चित तौर पर आप किसी भी विश्वविद्यालय से हैं तो आप आसानी से इस वीडियो में मतलब कि देख सकते हैं और आसानी से इस वीडियो में जो बताई गई बातें हैं इनको ग्रहण करके अपनी जो है अंक तालिका को जो है उसका स्तर जो है ऊंचा कर सकते हैं और अच्छा अंक प्राप्त कर सकते हैं। पहला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, कौटिल्य ने राज्य के क्या कर्तव्य मतलब कि क्या कार्य बताए हैं। ये पचास शब्दों वाले प्रश्न है, अर्थात अति लघुत्तरीय प्रश्न है। ओके, दस है अति लघुत्तरीय प्रश्न। हम पहला प्रश्न आपके समक्ष हमने बताया। पहला प्रश्न क्या है कि कौटिल्य ने राज्य के क्या कार्य बताए हैं, अर्थात जो कौटिल्य थे, चाणक्य थे, जिनका चाणक्य नाम है, इन्होंने जो है राज्य के विषय में मतलब कि एक राज्य का क्या कार्य होना चाहिए इसके बारे में क्या बताया है। तो कौटिल्य ने राज्य के क्या कार्य बताए हैं आपसे प्रश्न पूछा गया, तो आप सीधे सीधे लिखेंगे कि कौटिल्य ने राज्य के जो है निम्न प्रकार के कार्य बताए हैं। ऐसे आप लिखेंगे। कोई चीज़ पूछेगी किसने क्या बताया है तो निम्न प्रकार के आप लिखेंगे। निम्न माने होता है एक प्रकार नीचे, फॉलोइंग, तो नीचे लिखा गया। अब हम आपको बता रहे हैं कि क्या क्या कार्य जो है इन्होंने बताए हैं, आप लिखिए, बड़े ध्यान से लिखिएगा। सभी स्टूडेंट हमारे, सभी हमारे भाई बंधु लिखने का प्रयास करेंगे। तो कौटिल्य ने राज्य के लिए तमाम सारे कार्य बताए, जैसे कि उसमें पहला कार्य आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे भाई, इन्होंने कहा कि सबसे पहला राज्य का ये कार्य होता है कि जनता का कल्याण हो। क्या? जनता का कल्याण किया जाए, मतलब वेलफेयर स्टेट की इन्होंने बात कही, मतलब कि जन कल्याण हो वैसा, मतलब कि राज्य का कर्तव्य ये है कि वो जन का कल्याण करे, जनता का क्या करें, कल्याण करें, अर्थात वेलफेयर स्टेट बनाने की ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें, अर्थात जनता को खुशी रखें, मतलब कि जनता को सुख समृद्धि दी, जनता के लिए समय समय पर जो है उचित प्रबंध किया जाए हर एक क्षेत्र में। तो पहला कार्य क्या है भाई, जन कल्याण किया जाए, ठीक है, राज्य के द्वारा। दूसरा कार्य क्या होता है राज्य का कौटिल्य के अनुसार, दूसरा इन्होंने बताया, ठीक है भाई, जनता का कल्याण तो आपने कर लिया, लेकिन जनता का कल्याण करने के लिए आप पहले क्षेत्र पर विचार करना पड़ेगा आपको। किस पर? दूसरा कार्य क्या है? क्षेत्र पर विचार करना पड़ेगा आपको। तो क्षेत्र का विचार, क्षेत्र का विचार जो है करना है कि हाँ, कि जो है क्षेत्र में क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या ऐसा क्या मामला पूरा, मतलब जो आपका पूरा का पूरा सीमा है उसमें क्या चीज़ें हो रही हैं, ये तमाम सारी चीज़ें आपके ध्यान में होना चाहिए। तो क्षेत्र का विचार आपको करना चाहिए, ठीक है। तीसरी बात कौटिल्य महोदय कहते हैं, क्या कहते हैं कि शांति व्यवस्था जो है पूरे के पूरे राष्ट्र में बनी रहे। तो शांति व्यवस्था बनाए रखना ये भी राज्य का ही कार्य है, ओके। पहला कार्य जन कल्याण, दूसरा कार्य क्षेत्र का विचार, तीसरा कार्य शांति व्यवस्था बनाए रखना, ये भी कार्य किसका है? राज्य का ही है, ओके। चौथा कार्य क्या बताया कौटिल्य महोदय ने? चौथा कार्य बताया बाह्य आक्रमण से रक्षा करना। अगर आ, कोई दूसरा विदेशी है या फिर कोई दूसरे राज्य, दूसरा राज्य है, आप किसी मतलब आपके राज्य पर आक्रमण कर रहा है, तो वो आक्रमण से रक्षा करना जनता का, ये भी कार्य किसका होता है? ये भी कार्य राज्य का ही होता है। अर्थात राज्य का यह उत्तरदायित्व होता है कि उसमें जो निवास कर रही जनता है उसका, उसकी रक्षा करे, ओके। तो यह भी कार्य अर्थात बाह्य आक्रमण से रक्षा करना किसका कार्य होता है? ये राज्य का ही कार्य होता है। ऐसा किसने बताया? कौटिल्य महोदय ने बताया, ओके। चौथी बात मतलब चौथा कार्य हमने बता दिया। पांचवा कार्य आप लिखिएगा भाई, पांचवा कार्य क्या लिख सकते हैं? आर्थिक विकास। अर्थात राज्य का ये कार्य होगा कि वो जो है अपने जो है इकोनॉमिकल जो सेक्टर हैं राज्य में उनको मजबूत करे, अर्थात ज़्यादा से ज़्यादा जो है क्या करे, आर्थिक विकास करे अपने मतलब कि देश का या अपने राज्य का, ओके। तो ये पांचवा कार्य है कौटिल्य महोदय के अनुसार। छठवां कार्य आप लिख सकते हो मेरे प्यारे दोस्तों, क्या कि वर्णाश्रम जो है ना, कौटिल्य ने खास करके कहा कि वर्णाश्रम के पालन की व्यवस्था करे, मतलब राज्य वर्णाश्रम के पालन की व्यवस्था करे। वर्णाश्रम माने क्या होता है भाई कि ब्राह्मणस्य मुखामासीद बाहुराजान्यः कृता उरुतदस्य वैश्याः पादाभ्यां शूद्रो अजायत। अर्थात कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि वर्णाश्रम जो व्यवस्था है, अर्थात ब्राह्मण जो है वो क्या कार्य करेगा, क्षत्रिय क्या कार्य करेगा, वैश्य क्या कार्य करेगा और शूद्र क्या कार्य करेगा। इस प्रकार से वर्ण के हिसाब से जो लोगों का कार्य करने की जो शैली, अर्थात ब्राह्मण अध्ययन अध्यापन का कार्य करेगा और जो है कर्मकांड वगैरह करेगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें कार्य किसका होगा, ये ब्राह्मणों का कार्य होगा। क्षत्रिय युद्ध वगैरह करेंगे, रक्षा करेंगे, ठीक है, और वैश्य जो होंगे वो क्या करेंगे भाई, जो एक प्रकार से जो क्या होता है व्यापार वगैरह करना हो तो कौन करेगा, वैश्य करेगा। और जो शूद्र बाकी कार्य जो बचे मतलब कि तीनों की सेवा करना और बाकी जो कार्य बच रहा है कौन करेगा, शूद्र करेगा। तो इस प्रकार से वर्णाश्रम व्यवस्था की पालन करने की व्यवस्था कौन करेगा, राज्य करेगा। ऐसा किसने बताया था, कौटिल्य ने बताया था उस समय के लिए, ठीक है। हालाँकि ये बातें अभी भी फॉलो करें तो बिल्कुल कोई गलत बात नहीं होगी, अभी भी प्रासंगिक ये बातें हैं। तो ये आप छः कार्य अगर आसानी से बता देंगे तो आपको पूरा का पूरा नंबर एग्जामिनर दे देगा और एक भी प्रश्न मतलब कि एक भी नंबर आपका कटेगा नहीं, ओके। तो पहला प्रश्न आपका हो गया, निश्चित तौर पर आपने लिख लिया होगा। इस प्रकार से पूछा जाए तो आप इस आसानी से लिख सकते हैं ना। दूसरा प्रश्न देखिए भाई, दूसरा प्रश्न है कि राजा राम मोहन राय, दूसरा प्रश्न क्या है, राजा राम मोहन राय को एक समाज सुधारक क्यों माना जाता है? राजा राम मोहन राय को एक समाज सुधारक क्यों माना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। राजा राम मोहन राय को एक समाज सुधारक क्यों माना जाता है? तो राजा राम मोहन राय को एक समाज सुधारक इसलिए माना जाता है क्योंकि उसके कई कारण हैं। जैसे पहला कारण ये है कि राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का क्या करा था, विरोध करा था। जो सती प्रथा वर्षों से चली आ रही थी, बहुत प्राचीन परंपरा थी सती प्रथा। सती प्रथा कहने का मतलब ये है कि जो जिसके पति अर्थात किसी जो है मतलब कि दो लोग हैं, पति और पत्नी हैं, तो पति का अगर देहांत हो जाता है अर्थात मृत्यु हो जाती है पति का, तो उसमें पत्नी क्या होती है, पत्नी को उसके साथ जो है जलना पड़ता था अपने पति के साथ, मतलब उसमें सती होना पड़ता था आग में, जिसमें वो जल जलती थी उसी में जो है ये भी मतलब पत्नी को भी जलना पड़ता था। तो ये सती प्रथा थी। तो सती प्रथा का विरोध किसने किया? राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का विरोध किया, इसलिए एक समाज सुधारक के रूप में जाने जाते हैं, पहला कारण। दूसरा कारण ये है कि जो है राजा राम मोहन राय ने मूर्ति पूजा का भी विरोध किया। किसकी, किस पूजा का? मूर्ति पूजा का भी विरोध किसने किया? राजा राम मोहन राय ने किया। क्योंकि मूर्ति पूजा किसमें प्रचलित है? हिंदुओं में मूर्ति मूर्ति पूजा प्रचलित है और मूर्ति मतलब पूजा होती है, अभी भी होती है। हालाँकि मूर्ति पूजा मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है, इसमें किसी प्रकार की कोई एक प्रकार से जो है वैसे आलोचना करी जाए तो हर एक क्षेत्र की हर व्यक्ति की आलोचना करना संभव है, ठीक है। लेकिन मूर्ति पूजा जहाँ तक मेरे हिसाब से है अपने मन को एकाग्र करने के लिए हिंदू समाज में रखी गई है, हिंदू धर्म में रखी गई है, ताकि आपका मन जो है विचलित ना हो। चूँकि मनम हिम चंचलम कृष्णम, मतलब कि मन जो होता है आपका बड़ा ही चंचल होता है, कभी इधर भटकता है तो कभी उधर भटकता है, ठीक। तो इसीलिए उस एकाग्र मतलब चंचल मन को एकाग्र करने के लिए, उसको किसी ध्यान मतलब किसी पर ध्यान केंद्रित करने के लिए जो है मूर्ति पूजा जो है हिंदुओं में खास करके रखी गई है और ये बिल्कुल सही बात है। इसके लिए मैं जो है खास करके जहाँ तक मेरे विचार हैं उसमें मूर्ति पूजा उचित है, बाकी मैं दुनिया का नहीं जानता, ठीक है। यहाँ पर हालाँकि राजा राम मोहन राय की बात की जाए तो इनको एक समाज सुधारक इसलिए माना जाता है क्योंकि इन्होंने क्या करा है भाई, मूर्ति पूजा जो कि हिंदुओं में खास करके होती थी उसका इन्होंने विरोध किया, लेकिन कुछ हुआ नहीं इससे, खास करके जो है विरोध ही हुआ, लेकिन ये खास करके हुआ नहीं। सती प्रथा का तो इन्होंने अंत करवाने का भी प्रयास किया, ये बहुत अच्छी बात थी इनकी। लेकिन मूर्ति पूजा का जो इन्होंने विरोध किया इसको लेकर के जो है ज़्यादा जो है चीज़ें नहीं हुई। लेकिन हाँ, यहाँ पर आप लिखेंगे कि इनको समाज सुधारक इसलिए भी माना जाता है क्योंकि इन्होंने क्या करा भाई, मूर्ति पूजा का भी विरोध करा है, तो कुछ लोग मतलब कि इसके समर्थन में भी थे। तीसरी बात यह है कि इन्होंने क्या करा है कि नारी स्वतंत्रता एवं शिक्षा का भी समर्थन किया है। शिक्षा का समर्थन करते हुए इन्होंने नारी के प्रति भी कि नारी लोग भी शिक्षा ग्रहण करें, मतलब नारी की स्वतंत्रता जो कि नारी बंदिश में रहा करती थी पहले, उन नारी के लिए स्वतंत्रता की बात इन्होंने करी। हालाँकि उससे पहले नारी स्वतंत्र थी, लेकिन फिर भी जो है हालाँकि इन्होंने और ज़्यादा उसमें चीज़ें करी, शिक्षा के क्षेत्र में जो है समर्थन दिया, तो इसलिए जो है ये एक समाज सुधारक के रूप में जाने जाते हैं राजा राम मोहन राय। ओके, चौथी बात यह है कि राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना करी। किसकी समाज की? कौन सी समाज की? ब्रह्म समाज की स्थापना करी किसने? राजा राम मोहन राय ने। तो चूंकि राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना करी, इसीलिए इनको एक समाज सुधारक की श्रेणी में हम रखते हैं। ठीक, चौथी बात। पांचवी बात यह है कि जाति पात का इन्होंने क्या करा? जाति पात का पूर्ण रूप से इन्होंने विरोध करा। अर्थात जो जाति पाति, जैसा कबीर ने आप देखा होगा कि जाति पात पूछे नहीं काहू, मतलब जाति पाति का जिस प्रकार से कबीर ने घोर विरोध करा या अलग अलग संतों ने करा, ठीक उसी प्रकार से जाति पाति का विरोध किसने करा? राजा राम मोहन राय ने भी करा। इसीलिए इनको एक समाज सुधारक की श्रेणी में हम लोग रखते हैं। हमने पांच कारण बताए। पहला कारण क्या बताया? सती प्रथा का विरोध किया राजा राम मोहन राय ने। दूसरा कारण क्या? मूर्ति पूजा का विरोध किया। तीसरा कारण क्या बताया? नारी स्वतंत्रता एवं शिक्षा का समर्थन किया इन्होंने। चौथा कारण क्या बताया? ब्रह्म समाज की इन्होंने स्थापना करी। और पांचवी चीज़ क्या हमने बताई? जाति पाति का इन्होंने क्या करा भाई? विरोध करा। इसीलिए इनको हम क्या कहते हैं? एक समाज सुधारक के लिए, मतलब एक समाज सुधारक इनको हम मानते हैं। तो आप ऐसे लिखेंगे, अतः इन पांच का, ये पांच कारण राय मतलब राजा राम मोहन राय को एक समाज सुधारक की श्रेणी में ला सकते हैं, मतलब कि लाते हैं, और जो कि हमने आपको ऊपर बता दिया, ऐसे आप लिख दीजिएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको अच्छे अंक प्राप्त होंगे। तो दूसरे प्रश्न का उत्तर आपको मिल गया। अगला प्रश्न देखो भाई, सारी बातें समझ में आ रही ना। अगला प्रश्न देखो कि क्या गोखले अंग्रेजी शासन के समर्थक थे? प्रश्न बड़ा ही अच्छा है कि क्या गोखले अंग्रेजी शासन के समर्थक थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप बताइए इसको कि क्या गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले की बात हो रही है, तो क्या गोपाल कृष्ण गोखले अंग्रेजी शासन के समर्थक थे? तो आप लिखेंगे कि जी हाँ, गोपाल कृष्ण गोखले अंग्रेजी शासन के समर्थक थे। अंग्रेजों के प्रति गोखले का रवैया जैसे कई प्रकार से रहा है, और मैं आपको बताता हूँ इनका रवैया क्या क्या था। पहली चीज़ इनकी ये थी भाई गोपाल कृष्ण गोखले जी की कि ये भारत और इंग्लैंड के जो है मध्य सहयोग स्थापित किया करते थे। अर्थात इंग्लैंड और भारत के बीच में सहयोग स्थापित करने का कार्य किसने किया, मतलब कार्य कर रहे थे कौन? गोपाल कृष्ण गोखले। दूसरी बात ये थी कि ब्रिटिश शासन को भारतीयों के लिए वरदान इन्होंने बताया। क्या? जो ब्रिटेन का शासन था या जो ब्रिटिश का शासन हम पर था उस समय जब हम लोग गुलाम थे अंग्रेजों के, तो उस समय जो ब्रिटेन का शासन चल रहा था हमारे ऊपर, ब्रिटेन चूँकि शासन कर रहा था, तो उसका जो शासन था उसको इन्होंने गोपाल कृष्ण गोखले ने भारतीय लोगों के लिए क्या बता दिया? वरदान बता दिया। तो आप लिखेंगे कि दूसरा क्या लिखेंगे? ब्रिटिश शासन को भारतीयों के लिए वरदान मानना, ये भी गोपाल कृष्ण गोखले को एक जो है अंग्रेजी शासन का समर्थक सिद्ध करता है। पहला क्या? भारत और इंग्लैंड के मध्य सहयोग स्थापित किया इन्होंने, इसलिए। दूसरा क्या? ब्रिटिश शासन को भारतीयों के लिए वरदान मानना, ये दूसरा कारण हो गया। तीसरा कारण ये है इनको जो है अंग्रेजी शासन का समर्थक मानना। तीसरा कारण ये है कि शासन में भारतीयों को सहयोगी बनाना, मतलब जो शासन था, जो प्रशासन था, पुलिस में भर्ती हुआ या फिर किसी अन्य क्षेत्र में भर्ती हुआ, मतलब भर्ती करना हुआ, तो भारतीयों को भी एक प्रकार से सहयोगी करने के लिए प्रेरित करना, ये भी एक प्रकार से ये दिखाता है कि गोपाल कृष्ण गोखले अंग्रेजी शासन के समर्थन कर रहे हैं। ओके, चौथा कारण ये हो सकता है आपका कि ब्रिटिश राजा के प्रति क्या थी इनकी निष्ठा थी। तो ब्रिटिश राजा जो हुआ करता था, अर्थात जो ब्रिटेन का राजा था, चाहे वो मतलब कि कोई भी रहा उस समय, तो ब्रिटिश शासक मतलब जो ब्रिटेन के राजा थे या ब्रिटेन का जो शासक था उसके प्रति जो है निष्ठावान जो है प्रवृत्ति इनकी रही है, तो इसीलिए गोपाल कृष्ण गोखले को अंग्रेजी शासन का समर्थक माना जाता है। तो ये बात क्लियर हो गई आपकी, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना। चलिए इतनी बात क्लियर हो गई, तो इतनी बात क्लियर हो गई आपकी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। अगला प्रश्न आपके समक्ष है चौथा नंबर, अरविंद घोष के प्रमुख राजनीतिक विचार बताइए। अरविंद घोष, अरविंद घोष एक बढ़िया अच्छे भी ये भी समाज सुधारक यानी राजनीतिक चिंतक के रूप में आते हैं। प्रश्न क्या है आपसे, प्रश्न पूछा गया कि अरविंद घोष के प्रमुख राजनीतिक विचार बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम्स में छप सकता है, तो इस प्रश्न का उत्तर आप लोग आसानी से लिख सकते हैं। तो प्रमुख राजनीतिक विचार, विचार इनके कौन कौन से भाई? पहला इनका राजनीतिक विचार है, क्या विचार है भाई? पहला, पहला लिखेंगे आप कि समाज के सभी वर्गों का कल्याण इनका एक विचार है, सभी समाज के सभी वर्गों का कल्याण हो, ये एक इनका राजनीतिक विचार है। दूसरा इनका विचार है कि पूंजीवाद की इन्होंने क्या करी है, पूंजीवाद की इन्होंने आलोचना करी है, तो पूंजीवाद की आलोचना इनका दूसरा विचार आप लिख सकते हैं। तीसरा विचार अरविंद जी का ये है कि व्यवहारिक समाजवाद में इनका विश्वास जो है एक प्रकार से रहा है, तो व्यवहारिक समाजवाद में विश्वास इनका रहा है, तो ये तीसरा विचार हो गया। चौथा विचार इनका ये है स्वतंत्रता पर इन्होंने बल दिया, तो स्वतंत्रता पर बल, ये चौथा विचार इनका लिख सकते हैं। पांचवा विचार आप अरविंद जी का लिख सकते हैं, आध्यात्मिक समाज की स्थापना, आध्यात्मिक समाज की स्थापना ये भी इनका विचार है, राजनीतिक विचार है अरविंद घोष जी का। छठवां विचार ये है कि दैवीय मूल्यों की चेतना, दैवीय मतलब कि दैवी मूल्यों की चेतना इन एक प्रकार से रही है इनके पास, तो दैवीय मूल्यों की चेतना, तो ये छठवां विचार भी लिख सकते हैं। सातवां विचार इनका राजनीतिक ये है, राज्य संबंधी इनके कुछ विचार दिए गए हैं तो वो भी हैं राज्य संबंधी विचार जो दिए हैं। और आठवां विचार इनका लिख सकते हैं आप स्वराज की प्राप्ति, स्वराज की प्राप्ति भी इनके ही राजनीतिक विचार रहे हैं। तो अरविंद घोष के ये राजनीतिक विचार हैं, हमने आपको बता दिया। पहला क्या, समाज के सभी वर्गों का कल्याण, दूसरा पूंजीवाद की आलोचना, तीसरा व्यवहारिक समाजवाद में विश्वास, चौथा स्वतंत्रता पर बल, पांचवा आध्यात्मिक समाज की स्थापना, छठवां दैवी मूल्यों की चेतना मतलब मूल्यों की चेतना, सातवां राज्य संबंधी विचार, आठवां स्वराज्य की प्राप्ति। ओके, क्लियर हो गई बातें, आगे समझते हैं। अगला प्रश्न है आपका पांचवा नंबर प्रश्न देखेंगे, तिलक ने स्वराज्य आंदोलन के कितने तरीके बताए हैं? तिलक ने स्वराज्य आंदोलन के कितने तरीके बताए हैं? तिलक कौन थे? तिलक का पूरा नाम बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक कौन है? लाल बाल पाल, ये गरम दल के नेता हैं। तो तिलक के स्वराज्य आंदोलन के कितने तरीके बताए गए हैं? मतलब तिलक ने स्वराज्य आंदोलन के कितने तरीके बताए हैं, मतलब कि तिलक ने कितने बताए हैं बाल गंगाधर तिलक ने? तो इन्होंने कुल मिलाकर के चार तरीके बताए हैं। तिलक महोदय ने, बाल गंगाधर तिलक ने स्वराज्य के आंदोलन के चार तरीके बताए हैं। पहला तरीका कौन सा भाई? पहला तरीका इन्होंने बताया, कौन सा तरीका पहला? स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग किया जाए, अर्थात जो अपने देश में बने, जो ऐसी वस्तुएँ जो कि अपने देश में बन रही है, अगर हम उनका उपयोग करेंगे तो खास करके जो विदेशी माल है या विदेशी जो कंपनियाँ हमारे यहाँ पर आकर के राज कर रही हैं हम पर, हम ही से कमीशन लेकर के और हम ही पर गुरूर कर रही हैं, हम ही पर जो है मतलब हम ही पर जो है क्या कर रही हैं, क्रूरता से पेश आ रही हैं, हम ही लोगों से पर नियम चला रही हैं, अपने कायदे थोप रही हैं, तो वो क्या होंगी, थोड़ा ठंडी पड़ेंगी। तो स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग इनका पहला जो है स्वराज आंदोलन के का तरीका इन्होंने बताया पहला। दूसरा तरीका इनका लिख सकते हैं आप, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया जाए। जाहिर सी बात है जब आप स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग करेंगे तो विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार जो है स्वतः ही होने लगेगा। तो दूसरी बात इन्होंने ये कह दी कि विदेशी जहाँ तक हो सके आप विदेशी वस्तुओं का क्या कर दीजिए, बहिष्कार करें, अर्थात विदेशी वस्तुओं को ना अपनाएँ, अर्थात विदेशी सामान, विदेशी कंपनियों के द्वारा बनाए गए सामान को ना खरीदें, अपने जो है द्वारा जो कंपनी बनाई गई है या फिर अपने हाथों से जो बनी हुई कपड़े हैं चाहे जो कुछ भी हों उनका आप उपयोग करें। दूसरा पहला बात क्या, स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग। दूसरा क्या भाई, जब स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग करेंगे तो दूसरा क्या हो जाएगा आपका, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार हो जाएगा। क्योंकि जब आप अपने कपड़ा बनाना पहनेंगे तो दूसरे कपड़ा काहे खरीदेंगे, तो दूसरा चीज़ होगा। तीसरा आप लिख सकते हैं तिलक के स्वराज आंदोलन के तरीका था इनका, राष्ट्रीय शिक्षा पर इन्होंने बल दिया। राष्ट्रीय शिक्षा पर अगर बल दिया जाएगा तब जो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा हम पर थोपी गई है इससे हम मुक्ति पाएंगे। तो क्या है भाई, राष्ट्रीय शिक्षा पर इन्होंने बल दिया, मतलब राष्ट्रीय शिक्षा पर अगर बल दिया जाए तो ये भी स्वराज आंदोलन का एक तरीका इन्होंने बताया तिलक महोदय ने। चौथा तरीका इन्होंने बताया कि निष्क्रिय प्रतिरोध, क्या, निष्क्रिय प्रतिरोध, ओके। तो इस प्रकार से चार तरीके इन्होंने बताए किसने, तिलक महोदय ने स्वराज आंदोलन के तरीकों में, ओके। तो क्लियर हो गई बातें, इतना आप लिख देंगे आपका हो जाएगा काम। चार तरीके लिख देंगे कि हाँ तिलक जी ने चार तरीके बताए, पहला स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग, दूसरा विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, तीस, तीसरा राष्ट्रीय शिक्षा पर बल, चौथा निष्क्रिय प्रतिरोध, बस हो गया आपका, ओके। अगर आपसे पूछ ले कि तिलक को किन कारणों से एक समाज सुधारक माना जाता है, क्योंकि तिलक जो है एक समाज सुधारक के रूप में भी हमारे सामने आते हैं। पहला कारण इसका ये है कि सामाजिक एवं धार्मिक मामलों में नौकरशाही के हस्तक्षेप का इन्होंने विरोध करा। दूसरी बात यह है कि सामाजिक स्वतंत्र स्वतंत्रता स्वतंत्रता के एक समर्थक रहे हैं। और तीसरी बात यह है कि अस्पृश्यता का इन्होंने विरोध करा है, मतलब कि जो छुआछूत है इसका अंत करने के कहीं ना कहीं पे समर्थन में रहे हैं। चौथी बात यह है इनकी कि जाति पात का भी इन्होंने विरोध करा है। पांचवी बात यह है कि बाल विवाह का भी विरोध तिलक महोदय ने करा। और छठवीं बात यह है कि साठ वर्ष के ऊपर विधवा विवाह का भी विरोध इन्होंने करा है। तो एक प्रकार से ये क्या है, अगर विधवा साठ वर्ष के ऊपर हो जाए तो उसका विवाह जो है नहीं होना चाहिए, ऐसा बाल गंगाधर तिलक का मानना रहा है। तो ये एक प्रकार से इन सभी कारणों, अगर इन सभी चीज़ों को हम देखते हैं तो हमारे सामने एक इनकी एक नई झांकी आती है जो कि इनको एक समाज सुधारक के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत करती है। तो निश्चित तौर पर तिलक जी क्या हैं, एक समाज सुधारक भी हैं और राजनीतिक जो है विचारक भी हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं।
अगला प्रश्न आपके समक्ष है, जो है छठवां नंबर प्रश्न है, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? आर्य समाज के संस्थापक कौन थे भैया? बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछ लिया गया। तो आर्य समाज की अगर बात की जाए तो आर्य समाज के संस्थापक जो है कौन थे? दयानंद सरस्वती थे। आर जो है 1875 की बात है, सन 1875 ईस्वी में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई और आर्य समाज संगठन ने उत्तर प्रदेश मतलब उत्तर भारत में हिंदू धर्म में सुधार लाने का बीड़ा उठाया। स्वामी दयानंद सरस्वती का विचार यह था कि स्वार्थी और अज्ञानी पुरोहितों ने जो है पुराणों की सहायता से हिंदू धर्म को क्या कर दिया है, दूषित कर दिया है। आर्य समाज ने जनता में मतलब आर्य समाज ने जनता में देशभक्ति की भावनाएँ इस पुनरुत्थानवादी नारे के आधार पर जगाने की कोशिश करी, इसमें वेदों की ओर लौटो का नारा दिया गया। आर्य समाज ने हिंदुओं में एकता स्थापित करने और अन्य धर्म के अनुयायियों को हिंदू बनाने के लिए आंदोलन चलाया। तो इस प्रकार से आर्य समाज के बारे में हमने थोड़ी बहुत बातें आपको बता दी। तो आर्य समाज के संस्थापक कौन है भाई? ये स्वामी दयानंद सरस्वती जी ही हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। आपसे कभी कभी एग्जाम से प्रश्न पूछ सकता है कि विवेकानंद के धार्मिक चिंतन का परीक्षण कीजिए। तो विवेकानंद की बात की जाए तो इनका, इन्होंने भी विवेकानंद की बात की जाए, विवेकानंद के बारे में अगर थोड़ा सा बातें आपको बता दें तो आपसे कभी कभी एग्जाम से पूछता है कि विवेकानंद के धार्मिक चिंतन का परीक्षण कीजिए। तो आप पहला इनका चूँकि इनका विचार ये रहा है, अस्पृश्यता का भी विरोध इन्होंने करा है विवेकानंद महाराज ने, विवेकानंद ने छुआछूत का विरोध करा है। दूसरी बात यह है कि इन्होंने बाल विवाह का भी विरोध करा किसने, विवेकानंद जी ने। तीसरी बात यह है कि दलितों का उत्थान इन्होंने करा है, मतलब कि दलितों को आगे बढ़ाने का प्रयास विवेकानंद जी ने किया है। चौथी बात यह है कि जाति प्रथा का भी विरोधी, मतलब कि जाति प्रथा के विरोधी रहे हैं विवेकानंद जी। और पांचवी बात यह है कि धर्मनिरपेक्षता पर भी इन्होंने बल दिया है। ठीक, छठवीं बात यह है कि हिंदू धर्म में आस्था इनकी खूब गहरी थी स्वामी विवेकानंद जी की। तो इस प्रकार से ये छह कारण है जो कि इनको मतलब इनके धार्मिक चिंतन में हमारे मतलब कि नजर आते हैं। ओके, क्लियर हो गई बातें, आगे समझें अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है, छठवां सतवां नंबर है, औद्योगिक क्षेत्र में गांधी जी ने क्या विचार दिया है? औद्योगिक क्षेत्र में गांधी जी ने क्या विचार दिया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो औद्योगिक क्षेत्र में गांधी जी का क्या क्या विचार है भाई आपको बता दें तो पहला विचार इनका ये है औद्योगिक क्षेत्र में कि खादी कार्यक्रम इनका बड़ा फेमस है। औद्योगिक क्षेत्र में खादी कार्यक्रम इनका चला, बड़ा ही फेमस कार्यक्रम है। दूसरा है कुटीर उद्योग धंधों का विकास करें लोग, तो ये भी गांधी जी का एक प्रकार से क्या है, औद्योगिक क्षेत्र में किया गया विचार, मतलब कि दिए गए विचार है। तीसरा विचार इनका ये है कि उद्योगों के राष्ट्रीयकरण के विरोधी थे गांधी जी, तो ये भी एक प्रकार से उद्योग जो नए नए आए मतलब आए उनके, उनको नहीं स्थापित होने का एक प्रकार से बात कही। इन्होंने कहा कि जो है, जो चीज़ें होंगी वो अपने यहाँ की होंगी, बाहरी कोई चीज़ नहीं आएगी। तो उद्योगों के राष्ट्रीयकरण के विरोधी रहे हैं। चौथी बात यह है कि गांधी जी पूंजीवाद के घोर विरोधी रहे हैं। गांधी जी पूंजीवाद जो व्यवस्था थी, अर्थात जो पूंजीवाद मतलब ये होता है कि जो प्राइवेट सेक्टर हों, अर्थात जो पूंजीपति वर्ग हैं वो कंपनी खोल लें और उसमें जो है सर्वहारा वर्ग के लोग क्या हो, काम करें, तो ऐसा गांधी जी को बिल्कुल पसंद नहीं था। पूंजीवाद जो था व्यवस्था थी, मतलब कि जो अमीर, पूंजीवाद में अमीर अमीर होता जाता जाता है और गरीब और गरीब होता जाता है। तो पूंजीवाद के घोर विरोधी रहे कौन? गांधी जी। तो पूंजीवाद के विरोधी आप लिखेंगे, ये भी औद्योगिक क्षेत्र में गांधी जी का विचार ही है। पांचवा विचार इनका ये है औद्योगिक क्षेत्रों में कि विज्ञान के आविष्कार का उचित प्रयोग इन्होंने बताया। विज्ञान के आविष्कार का उचित प्रयोग किया जाए, ये इन्होंने बताया। छठवीं बात इन्होंने बताई आर्थिक आत्मनिर्भरता, मतलब कि प्रत्येक व्यक्ति क्या हो, आर्थिक रूप से क्या हो, आत्मनिर्भर हो, ये भी विचार किसी का है, गांधी जी का है, औद्योगिक क्षेत्र में इन्होंने दिया। तो ये पांच विचार, छह विचार इनके बड़े फेमस है। पहला विचार क्या है, खादी कार्यक्रम। दूसरा विचार क्या है भाई, कुटीर उद्योग धंधे, मतलब कि जो छोटे छोटे उद्योग हैं उनका विकास किया जाए। तीसरी चीज़ क्या भाई, उद्योगों के राष्ट्रीयकरण के विरोधी रहे हैं। चौथी बात यह है कि पूंजीवाद के भी विरोधी रहे हैं ये। और उसके बाद में विज्ञान के आविष्कार का उचित प्रयोग किया, मतलब कि किया जाए। और छठवीं बात क्या है कि आर्थिक आत्मनिर्भरता हो। तो ये कई छह विचार जो है गांधी जी के औद्योगिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, जो कि हमने आपको बता दिया। तो ये पूछा गया था कि औद्योगिक क्षेत्र में गांधी जी ने क्या विचार दिए हैं, तो ये छह विचार आप लिख दीजिएगा, हो जाएगा आपका काम। ओके, अगला प्रश्न देखेंगे, आठवां नंबर प्रश्न है, जवाहरलाल नेहरू ने राजनीतिक क्षेत्र में क्या विचार दिए हैं? जवाहरलाल नेहरू का मतलब समझते हैं ना, जी एल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू जो कि भारत के प्रधान, प्रथम प्रधानमंत्री रहे हैं। तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन रहे हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने राजनीतिक क्षेत्र में क्या विचार दिए हैं, तो इनके बारे में आपको बताएं। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात की जाए तो उन्होंने जो है राजनीति के क्षेत्र में पहला जो योगदान दिया है, चूँकि जवाहरलाल नेहरू की बात की जाए तो इन्हों ये लोकतंत्र के समर्थक रहे हैं भाई। किसके? लोकतंत्र के समर्थक रहे हैं। तो पहली बात यह है कि लोकतंत्र का समर्थन इन्होंने करा, ये पहला विचार इनका है। दूसरा विचार ये बोल सकते हैं कि धर्मनिरपेक्षता के भी समर्थक रहे हैं, ये दूसरा विचार। तीसरा विचार ये है कि हिंदू मुस्लिम एकता पर इन्होंने बल दिया है। धर्मनिरपेक्षता क्या होती है? धर्मनिरपेक्षता दूसरे में हमने जो बताया, धर्मनिरपेक्षता मतलब होता है कि राज्य का अर्थात देश का कोई अपना धर्म नहीं होगा, सभी धर्म जो होंगे बराबर होंगे, सभी धर्म को राज्य जो होगा समान दृष्टि से देखेगा। ये क्या है? यही धर्मनिरपेक्षता है।
ओके, यही क्या है भाई, यही आपकी धर्मनिरपेक्षता है। तो जवाहरलाल नेहरू ने राजनीतिक क्षेत्र में क्या विचार दिए हैं? पहला विचार लोकतंत्र का समर्थन किया, ये पहला विचार है। दूसरा धर्मनिरपेक्षता का समर्थन किया, दूसरा विचार। तीसरा विचार इनका क्या है? हिंदू मुस्लिम एकता पर इन्होंने बल दिया, ये भी क्या है, ये भी इनका एक विचार है, हिंदू मुस्लिम एकता पर इन्होंने बल दिया। चौथा विचार इनका है राष्ट्रवाद के समर्थक रहे, प्रबल समर्थक रहे हैं राष्ट्रवाद के, ये भी जवाहरलाल नेहरू का राजनीतिक क्षेत्र में विचार है। और पांचवा इनका विचार आप बता सकते हैं, सामाजिक परिवर्तन पर भी इन्होंने बल दिया है। ओके, और छठवां क्या है भाई? छठवां समाजवाद में आस्था है इनकी, किसमें क्या रहा भाई इनका? समाजवाद में क्या रहा भाई? समाजवाद मतलब कि समाजवाद में इनकी आस्था रही है। और सातवीं बात यह है कि जवाहरलाल नेहरू की बात की जाए तो मानवतावादी धारणा जो है इनकी रही है। तो पहला इनका चिंतन क्या है, पहला विचार क्या है राजनीतिक क्षेत्र में? लोकतंत्र का समर्थन किया इन्होंने, धर्मनिरपेक्षता का समर्थन किया है, हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया और जो है राष्ट्रवाद के समर्थक रहे हैं ये, सामाजिक परिवर्तन पर बल दिया। छठवीं बात क्या है कि समाजवाद में इनकी आस्था है। और सातवीं बात है कि मानवतावादी धारणा इनकी है। तो एक, एक प्रकार से ये सात विचार जो है जवाहरलाल नेहरू के हैं, फेमस हैं। ओके, आगे चलिए हम समझते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न है, तो हमने समझ लिया क्या भाई, हमने समझ लिया जवाहरलाल नेहरू के राजनीतिक क्षेत्र में क्या विचार दिए हैं राजनीतिक के क्षेत्र में जवाहरलाल नेहरू जी ने, तो उसको हमने आपको बता दिया। ठीक, क्या क्या था भाई, हमने क्या क्या बताया आपको? लोकतंत्र के समर्थक रहे हैं, धर्मनिरपेक्षता के समर्थक रहे हैं, राष्ट्रवाद के समर्थक रहे हैं, समाजवाद में इनकी आस्था है, हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया इन्होंने, सामाजिक के परिवर्तन पर भी बल दिया है और मानवतावादी धारणा भी रही है किसकी, जवाहरलाल नेहरू जी की। ओके, ये चीज़ें इनके राजनीतिक क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। और अब हम बात कर लेते हैं पंचशील सिद्धांत। पंचशील सिद्धांत क्या है भाई, तो पंचशील सिद्धांत के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। उन्नीस सौ चौवन की बात है, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में भारत ने चीन के साथ पाँच समझौतों पर हस्ताक्षर किए थे। क्या? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में भारत ने चीन के साथ पाँच समझौतों पर हस्ताक्षर किए थे, जिसे हम लोग पंचशील सिद्धांत के नाम से जानते हैं। ठीक है, यही बात है पंचशील सिद्धांत, और इसी को पंचशील समझौता या पंचशील सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। अब इसमें हुआ क्या था उन्नीस सौ चौवन वाले में, हुआ यही था, पहला आप इसमें देखेंगे, पहली बात कही गई पाँच सिद्धांत थे, पाँच बातें हैं, वो पाँच बातों को आप सुनिएगा। पहली बात है कि एक दूसरे की एकता एवं संप्रभुता का सम्मान किया जाएगा, मतलब भारत चीन की एकता और संप्रभुता का सम्मान करेगा और चीन भारत की संप्रभुता और एकता का सम्मान करेगा। तो दोनों देश क्या करेंगे, एक दूसरे की एकता एवं संप्रभुता का सम्मान करेंगे। ओके, अर्थात यूनिटी एंड सॉवरेनिटी, दोनों का क्या करेंगे, एक दूसरे क्या करेंगे भाई, सम्मान करेंगे। दूसरी बात इसमें कही गई पंचशील सिद्धांत के अंतर्गत कि एक दूसरे पर आक्रमण नहीं करेंगे, एक दूसरे पर आक्रमण ना करना इसमें समझौते में स्वीकार किया गया कि ना तो भारत चीन पर आक्रमण करेगा और ना ही चीन भारत पर आक्रमण करेगा। ये पंचशील सिद्धांत का ही एक प्रकार से उन्नीस सौ चौवन की जो ट्रीटी हुई थी, समझौता हुआ था इंडिया और चीन के बीच में, उसमें बताया गया। दूसरी बात, तीसरी बात पंचशील समझौते में ये है पंचशील सिद्धांत में। तीसरी बात यह है कि एक दूसरे के, अर्थात चीन और भारत की बात की जा रही है, तो एक दूसरे के आंतरिक मामलों में ना तो चीन हस्तक्षेप करेगा भारत के आंतरिक मामलों में, ना भारत हस्तक्षेप करेगा चीन के आंतरिक मामलों में। चीन अपने अंदर की मतलब जनसंख्या जो उनकी सीमा के अंदर रह रही है उसमें चाहे जो अत्याचार करेगा भारत उसमें नहीं बोलेगा, और भारत में अगर कोई अत्याचार हो रहा है तो भारत के आंतरिक मामलों में चीन नहीं बोलेगा। कि मान लेते हैं कि जो है दो पार्टियाँ भारत में लड़ रही हैं, उसमें चीन हस्तक्षेप कर दिया करके, ऐसा नहीं है। या चीन में दो पार्टी का चुनाव हो रहा है, मतलब कुछ भी हो रहा है, जो कुछ भी चल रहा है, तो वहाँ पर अगर भारत हस्तक्षेप करे तो ऐसा नहीं होगा। तीसरी बात यही कही गई है कि एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। चौथी बात इसमें बताई गई है पंचशील समझौते के अंतर्गत कि समानता एवं पारस्परिक सहयोग होगा, अर्थात समानता पर पहली बात बल दिया जाएगा और पारस्परिक सहयोग अगर हो सकेगा तो चीन भारत का करेगा, भारत चीन का करेगा। ये बात इसमें कही गई, उन्नीस सौ चौवन की बात है। उसके बाद में पांचवी बात इसमें कही गई थी कि शांतिपूर्ण जो है सह अस्तित्व जो है बना रहेगा। शांतिपूर्ण जो है दोनों लोग क्या करेंगे, सह अस्तित्व बनाए रखेंगे, अर्थात शांति आप में भी रहे, हमारे में भी शांति रहे, हमारे देश में भी शांति रहे, आपके देश में भी शांति रहे, और दोनों देशों में शांति कायम रहे, यही जो है और हमारा आपका अस्तित्व जो है हमेशा बना रहे। इस प्रकार से इस पंचशील समझौते के अंतर्गत पंचशील सिद्धांत के नाम से जो है जाने जाने वाला उन्नीस सौ चौवन का भारत और चीन के बीच में जो समझौता है, इसमें पांच बातें कही दी जो हमने आपको बता दी। पहली बात एक बार फिर सुनिएगा। पहली बात, एक दूसरे की एकता एवं संप्रभुता का सम्मान किया जाएगा। दूसरी बात, एक दूसरे पर आक्रमण नहीं किया जाएगा। दूसरी बात, तीसरी बात, एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। चौथी बात क्या थी भाई कि समानता एवं पारस्परिक सहयोग था। पांचवी बात है आपका शांतिपूर्ण साहस्तित्व, शांतिपूर्ण साहस्तित्व। ओके, ये बात हो गई आपकी। तो ये पांच सिद्धांत थे जो कि हमने आपको बता दिए, पंचशील सिद्धांत, यही है। ओके, क्लियर होगी बातें। अगर आपसे पूछा जाए, एग्जाम से पूछा जा सकता है कि लोकतांत्रिक समाजवाद के उद्देश्य बताइए। लोकतांत्रिक समाजवाद के मुश्किल से आपके तीन उद्देश्य होते हैं। पहला उद्देश्य है सामाजिक न्याय मिले, दूसरा उद्देश्य क्या है, सामाजिक कल्याण हो सके, तीसरा कार्य इसका होता है, तीसरा उद्देश्य है समाज लोकतांत्रिक समाजवाद की कि सामाजिक सुरक्षा हो सके। तो क्या पहला क्या भाई, सामाजिक न्याय, सामाजिक कल्याण, दूसरा सामाजिक सुरक्षा, तीसरा। तो ये तीन चीज़ें जो है लोकतांत्रिक समाजवाद के उद्देश्य हैं। ओके, ये अगर आपसे एग्जाम से पूछे तो बता दीजिएगा। अगला प्रश्न है और दसवां नंबर प्रश्न है आपका कि आधुनिक लोकतंत्र पर जयप्रकाश नारायण के विचार बताइए। आधुनिक लोकतंत्र पर जयप्रकाश नारायण अर्थात जो है जेपी नारायण के क्या बताएं, विचार बताएं। तो बड़ा ही फेमस प्रश्न है और बड़ा अच्छा प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है। तो आपसे एग्जाम से प्रश्न पूछा गया है क्या भाई, आपसे प्रश्न पूछा गया है कि जयप्रकाश नारायण जो थे उनके विचार बताइए किसमें, आधुनिक लोकतंत्र पर। तो पहला इनका ये विचार, पहला क्या है भाई, पहला विचार इनका ये है, पहला विचार है किसका, जयप्रकाश नारायण जी का क्या है कि आधुनिक लोकतंत्र इन्होंने क्या करा है, आधुनिक लोकतंत्र पर जयप्रकाश नारायण के विचार पूछ रहा है। तो आधुनिक लोकतंत्र पर पहला इनका विचार है कि आधुनिक लोकतंत्र के ही ये क्या थे, विरोध है, मतलब कि आधुनिक लोकतंत्र के विरोधी रहे हैं। ओके, आधुनिक लोकतंत्र का इन्होंने विरोध करा है। दूसरी बात इनका आप लिख सकते हैं, दूसरा विचार ये है कि नैतिक गुणों की आवश्यकता जो है इनको पड़ी, नैतिक गुणों की आवश्यकता। तीसरी बात क्या है भाई, दलीय व्यवस्था के दोष इनके विचार हैं, दलीय व्यवस्था के दोष के बारे में इन्होंने विचार दिए हैं, नैतिक गुणों की आवश्यकता के बारे में इन्होंने क्या दिए हैं, विचार दिए हैं। चौथी बात यह है कि दलीय राजनीति से नैतिक पतन होता है, इस बारे में इन्होंने बताया है कि अगर दलीय राजनीति हो कि तो इससे क्या हो जाएगा, नैतिक पतन हो जाएगा, मोरल्टी डाउन हो जाएगी, ये बात बताई। और पांचवी बात इन्होंने कही कि निर्वाचन पद्धति के दोष के बारे में बताया, ठीक। उसके बाद में चुनाव करवाने की जो पद्धति होती है, निर्वाचन पद्धति जो है वो उसमें दोष इन्होंने बताया। और छठवीं बात यह है कि सत्ता की राजनीति भी पर इन्होंने विचार दी कि सत्ता की राजनीति कैसी होती, क्या क्या चीज़ें इसमें बताई। उसके बाद में सातवीं चीज़ है कि नौकरशाही व्यवस्था के बारे में भी इन्होंने अपने विचार दिए हैं। और आठवीं चीज़ आप बता सकते हो दल विहीन लोकतंत्र के बारे में इन्होंने क्या क्या दल विहीन राज लोकतंत्र की स्थापना के बारे में, मतलब कि दल विहीन लोकतंत्र के बारे में इन्होंने अपने विचार दिए हैं। तो एक प्रकार से इन्होंने राजनीति के क्षेत्र में मतलब आधुनिक लोकतंत्र पर जयप्रकाश नारायण के विचार आप लिख सकते हैं। पहला विचार आधुनिक लोकतंत्र का विरोध, दूसरा नैतिक गुणों की आवश्यकता, तीसरा भाई क्या है दलीय व्यवस्था के दोष, चौथा क्या है दलीय राजनीति से नैतिक पतन, पांचवा क्या है निर्वाचन पद्धति के दोष, छठवां क्या है सत्ता की राजनीति, छठवां सतवां क्या है आपका नौकरशाही व्यवस्था, और सातवां क्या है आपका मतलब आठवां क्या है भाई आपका दल विहीन लोकतंत्र। ओके, ये बात क्लियर हुई आपकी। तो आगे बढ़, तो ये होगा आपका आधुनिक लोकतंत्र पर जयप्रकाश नारायण जी के विचार जो कि हमने आपको बता दिए। तो ये थे कुल मिलाकर के आपके अति लघुत्तरीय टाइप के प्रश्न। कैसे प्रश्न थे भाई? ये थे आपके अति लघुत्तरीय टाइप के प्रश्न जो कि हमने आपको बता दिए। ठीक, अब आपके जो दीर्घ मतलब लघुत्तरीय टाइप के प्रश्न आपके समक्ष आ रहे हैं उनके बारे में आप देखिएगा। लघुत्तरीय प्रश्नों को हम कैसे डील करेंगे आइए हम समझते हैं। लघुत्तरीय प्रश्नों को आपको 200 शब्दों में लिखना होगा, ये बात ही आप भी ध्यान रखेंगे। कितने शब्दों में? <coughs> 200 शब्दों में आपको लिखना है एक <coughs> प्रश्न को। यहाँ पर आपको सभी प्रश्न करने अनिवार्य होंगे, ये बात भी मैं आपको बता दूँ। तो यहाँ पर आपको सभी प्रश्न करने अनिवार्य है। खंड बा है ये, 200 शब्दों में आपको एक प्रश्न के उत्तर लिखना है। मज़ेदार बात यह है कि जैसे कि दूसरा प्रश्न दिया है कि मनु के सप्तांग जो है सप्तांग राग, सॉरी सप्तांग राज्य, यहाँ पर राग हो गया क्या, सप्तांग, सप्तांग राज्य, ओके, सप्तांग राज्य संबंधी विचारों की व्याख्या कीजिए। तो चाहे तो आप ये प्रश्न करें, अगर नहीं पता तो इसके स्थान पर दूसरा प्रश्न आप कर सकते हैं, पता है तो नहीं पता, अगर दोनों में से आप जिसको करना चाहे कर सकते हैं, और एक ही करना चाहे ये करो, चाहे इसके स्थान पर ये करो, दोनों में से आपको एक ही करना चाहिए। एम एन राय ने मार्क्सवादी विचारों की क्या आलोचना के मतलब आलोचना किन आधारों पर की है, चाहे इसका आप उत्तर लिखें, दोनों में से आपको एक ही उत्तर लिखना पड़ेगा। जब भी आपको एग्जाम्स में और करके अर्थात अथवा करके कोई प्रश्न दिया जाएगा तो चाहे अथवा के ऊपर वाला करेंगे चाहे अथवा के नीचे वाला, दोनों में से केवल एक ही करना होगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, अब चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिरकार इस प्रश्न का उत्तर आप कैसे लिख सकते हैं। पहला प्रश्न आपको दिया है, यहाँ पर दूसरा प्रश्न दिया है कि मनु के सप्तांग जो है राज्य संबंधी विचारों की व्याख्या कीजिए। तो मनु ने सप्तांग जो है राज्य के संबंधी विचार दिए हैं। सप्तांग क्या है? इनके सप्तांगों में पहले व्यक्ति, पहला क्या है भाई? पहला क्या है राज्य के विचारों में? पहला है आपका स्वामी या राजा। अर्थात मनु ने क्या किया भाई? मनु ने राजतंत्र का समर्थन करते हुए उसे सभी अंगों में प्रमुख माना है। किसे? राजा मतलब कि स्वामी और राजा को। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। राजा की आवश्यकता का वर्णन करते हुए मनु ने कहा भी है कि जो है मत्स्य न्याय के कारण जब सभी भयाकुल होकर के इधर उधर दौड़ने लगे और विश्व में कोई स्वामी नहीं था, तब विधाता ने इस विश्व की रक्षा के लिए राजा का क्या करा है, निर्माण करा है। इसका अभिप्राय ये है कि राजपद का औचित्य प्रजा के कल्याण में निहित है और मनु ने, मनु के अनुसार क्षत्रिय को ही राजा होना चाहिए, ये राजा के बारे में मनु ने बताया। तो मनु के सप्तांग सिद्धांतों में जो सात अंग इन्होंने बताए हैं, पहला सप्तांगों में से कौन है? राजा अर्थात स्वामी। दूसरा क्या है? अमात्य। तीसरा क्या है? जनपद। चौथा क्या है? दुर्ग। पांचवा क्या है? दंड। छठवां क्या है? कोष। और सातवां क्या है? मित्र। तो स्वामी अर्थात राजा के बारे में हमने आपको बता दिया। अमात्य कौन होते थे भाई? दूसरा जो सप्तांगों में आता है अमात्य। अमात्य का तात्पर्य मंत्री से होता है। राज्य के मंत्री जितने योग्य एवं कर्तव्य को करने वाले होंगे, राज्य उतना ही प्रभावी होगा। राज्य को चापलूसों और अयोग्य व्यक्तियों को मंत्री नहीं बनाना चाहिए। मतलब राजा जो है उसको राज्य का जो मंत्री है कोई, उसको चापलूस व्यक्ति को अगर बना देगा या अयोग्य व्यक्ति को बना देगा तो पूरा का पूरा जो है बेड़ा तो पारे कर देगा, वो बेकार कर देगा पूरा। तो मंत्री को राजा का सहयोगी होना चाहिए। किसी भी राजा की सफलता उसके मंत्रियों पर निर्भर करती है, इसीलिए मंत्री को सोच समझ करके राजा को बनाना चाहिए। ओके, तो दूसरी बात क्या है भाई? अमात्य होना चाहिए। तो पहला सप्तांग सिद्धांतों में स्वामी अर्थात राजा, दूसरा क्या? अमात्य मतलब कि मंत्री, तीसरा क्या था भाई सप्तांग सिद्धांतों में? जनपद। जनपद माने होता है, जनपद जो है राज्य का तीसरा आवश्यक अंग जो है बताया है मनु ने। जनपद से मतलब ये होता है कि भूप्रदेश, जनसंख्या, भूप्रदेश और जनसंख्या दोनों को मिला ले तो उसी को जनपद कहते हैं। जनपद में उपजाऊ भूमि, घने जंगल, नदियाँ, पशुधन और खनिज पदार्थों की बहुलता होनी चाहिए। ये बात जो है किसने बताई? मनु ने बताई अपने सप्तांग सिद्धांतों में। चौथी बात, चौथा इन्होंने बताया क्या कि दुर्ग होना चाहिए राज्य में। क्या दुर्ग होना चाहिए? अर्थात दुर्ग का सप्तांगों में महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि दुर्ग का सुदृढ़ होना राज्य की सुरक्षा के लिए अति आवश्यक होता है। दुर्ग जो होते हैं, दुर्गों के माध्यम से राज्य के सैनिक अपने देश की सुरक्षा कर सकते हैं। दुर्ग माने होता है किला। किला, किलेबंदी अगर हुई है चारों तरफ से, तो कहा सके आपकी रक्षा हो जाएगी। आपने विभिन्न मूवी में देखा होगा अलग अलग प्रकार से जो पिक्चर्स होती हैं उनमें आप लोगों ने देखा होगा मूवीज़ वगैरह में कि जो है किले बंदी कर देते थे राजा लोग वगैरह, ताकि जो है जब बाहर से कोई आक्रमण करे राज्य पर तो आक्रमण ना कर सके और गेट बंद कर दो और ऊपर से जो है किले पर, दुर्ग पर ऊँची ऊँची स्थानों पर बैठ करके आराम से वहीं पर धनुष की केवल तीर दिखाई पड़े और आराम से जो है वहाँ से तीर चलाते रहो और नीचे सैनिक जो आएँगे मरते चले जाएँगे। तो इस प्रकार से किले बंदी जो है वो खास करके दुर्ग कहलाती। तो इस, इसको ज़रूरी था, ये चौथा सिद्धांत मतलब कि तत्व है सप्तांगों में से। पांचवा कौन सा बताया उन्होंने? पांचवा है दंड। अर्थात दंड का मतलब ये है कि सैनिक वीर स्वाभिमानी और राष्ट्रप्रेमी होने चाहिए। युद्ध के मैदान से भागना एक अच्छे सैनिक को शोभा नहीं देता है। और जब एक सैनिक क्या करे, एक सैनिक अगर कोई चीज़ करता है तो, या फिर सैनिक की बात की जाए या सैनिक हो या फिर कोई ऐसा व्यक्ति हो जो कि राज्य में कोई गलत कार्य करे तो उसके लिए उस उचित दंड की व्यवस्था की जाए। ये बात भी सप्तांग सिद्धांतों में बताई गई है। चौथा क्या भाई, छठ छठवा क्या बताया उन्होंने? छठवा है कि एक कोष होना चाहिए, मतलब कि राजा का महत्वपूर्ण आधार कोष होना चाहिए। राजा का प्रथम कर्तव्य ये है कि वह अपने कोष में धन की वृद्धि करे ताकि उचित समय आने पर वो जो है उसका खर्चा कर सके और उस पर जो है मतलब उचित धन से मतलब उचित कार्य कर सके समय आने पर। सातवीं बात सप्तांग सिद्धांत में कौन सी है भाई? मित्र। अर्थात मनु ने क्या बताया कि मित्र ऐसे हों जो विश्वास पात्र हों और जो मुसीबत के समय उसकी सहायता कर सके। राजो राजा को ऐसे मित्र बनाना चाहिए जो केवल अपने स्वार्थों के लिए ही हों। ठीक, ये बात जो है राजा ने मतलब कि मनु ने सप्तांग राज्य के संबंधी विचार बताए, सप्तांग सिद्धांत बताए हैं, जो कि हमने आपको बता दिया। निश्चित तौर पर ये एग्जाम से पूछा जा सकता है, तो आप लोग आप लोगों के समक्ष हमने बता दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आसानी से आपको सारी बातें पता चल गई। आगे समझते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके समक्ष आर करके दिया है, एम एन राय ने मार्क्सवादी विचारों की आलोचना किन आधारों पर करी है? तो एम एन राय जो थे कभी मार्क्सवादी विचारधारा के कट्टर समर्थक भी थे और उन्होंने रूस और चीन में साम्यवाद की जड़ें भी मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है एम एन राय महोदय ने। खास करके बात की जाए जो है, लेकिन बाद में क्या हुआ कि बहुत बड़े समर्थक मतलब कि जो है बहुत बड़े समर्थक थे, लेकिन उनका जब लेनिन से मतलब कि क्या हो गया, उनका मतभेद हो गया था लेनिन से, और जब लेनिन से मतभेद हो गया तो उन्होंने मार्क्सवादी विचारधारा की आलोचना जो है करी और कौन-कौन सा आधार उसमें रखा, वही आधार आपसे पूछा जा रहा है। तो पहला इन्होंने पहला मार्क्सवादी विचारों की जो आलोचना करी है, पहला आधार, पहला आधार क्या था उसका? एम एन राय ने मार्क्स की आलोचना इसलिए की है कि उसने मानव की स्वतंत्रता को क्या करा है, अस्वीकार किया है। क्योंकि मानव की स्वतंत्रता को अस्वीकार करा किसने, मार्क्स ने, इसीलिए इसकी आलोचना जो है एम एन राय महोदय ने करी है, पहला आधार समझ करके। दूसरा आधार क्या बताया जो है एम एन राय ने, तो राय महोदय ने मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद केवल नाम के लिए भौतिकवादी है, इन्होंने कहा।
जो है राय महोदय ने कि मार्क्स का जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है वो नाम के लिए भौतिकवादी है, क्योंकि उसका मूल तत्व द्वंद्ववाद है, इसीलिए वह एक प्रत्ययवादी दर्शन है। तो ये दूसरा एक आधार बना लिया इन्होंने। तीसरा आधार बनाया एम एन राय महोदय ने कि इतिहास का केवल आर्थिक आधार ही नहीं होता, उसके पीछे सामाजिक तथा विकासात्मक मतलब विचारात्मक दृष्टिकोण भी होते हैं। फिर किसी भी प्रकार का दर्शन आर्थिक आधार पर ही केवल खड़ा नहीं होता है, और खास करके जो मार्क्स का विचार था वो आर्थिक आधारों पर ही खड़ा हुआ था। तो ये तीसरा इन्होंने आधार बना करके इनकी आलोचना करी। चौथा बात है कि मार्क्स का यह कथन है, मतलब मार्क्स का यह कथन असत्य है कि मध्यम वर्ग का अंत हो जाएगा और समाज केवल दो वर्गों में पूंजीपति और निर्धन वर्ग में विभाजित हो जाएगा। आज मध्यम वर्ग का महत्व पहले से अधिक हो गया है। ये बात भी एक प्रकार से मार्क्स की गलत उतरती है। तो इस ये भी आधार बनाया किसने, एम एन राय ने। पांचवा आधार एम एन राय बताते हैं कि राज्य को मतलब कि जो है राय जो थे एम एन राय ने मार्क्स को वर्ग संघर्ष की जो धारणा थी उसको त्रुटिपूर्ण जो है बताई। और मार्क्स ने कहा कि, मार्क्स ने क्या कहा था कि समाज में वर्ग संघर्ष किसी न किसी रूप में निरंतर चलता रहेगा, लेकिन इतिहास इस बात का साक्षी है कि कई समाजों में वर्ग संघर्ष नहीं हो रहा है। लेकिन ये बात जो है क्या है, त्रुटि है, इसमें गलतियाँ हैं, इस आधार पर जो है इन्होंने इसकी जो है आलोचना करी। छठवां आधार इन्होंने बनाया एम एन राय महोदय ने मार्क्सवाद की आलोचना करते हुए कहा कि उसने मतलब मार्क्स ने सैन मतलब नैतिक नियमों को कभी भी महत्व नहीं दिया, क्योंकि मार्क्स ने नैतिक नियमों को नहीं महत्व दिया, इसीलिए हम इसकी आलोचना मतलब इन्होंने करी है उस आधार पर। सातवां इन्होंने बताया कि मार्क्स ने समाज में परिवर्तन क्रांति के द्वारा लाने की बात कही थी, जबकि राय महोदय ने क्या कहा, राय ने बिना हिंसा के सामाजिक परिवर्तन लाना चाहा। तो राय जो थे वो बिना हिंसा के सामाजिक परिवर्तन लाना चाहते थे, जबकि मार्क्स जो थे वो परिवर्तन क्रांति के द्वारा लाने की बात उन्होंने करी थी मार्क्स ने, कार्ल मार्क्स ने। तो इस प्रकार से इन्होंने सात आधारों को आधार बनाया और उस प्रकार से जो है इनके विचारों की, मार्क्सवादी विचारों की क्या करी, कटु आलोचना करी। आगे समझते हैं, तीसरा नंबर प्रश्न है अगले आपके समक्ष आ चुका है, गांधी एवं पंडित नेहरू के विचारों का तुलनात्मक मतलब प्रश्न क्या है, गांधी एवं पंडित नेहरू के विचारों का तुलनात्मक वर्णन कीजिए। अथवा अगर मान लेते हैं प्रश्न नहीं पता तो आर करके दूसरा दिया है, गांधीवाद की साम मतलब कि गांधीवाद की साम्यवाद से तुलना कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दोनों तुलनात्मक प्रश्न है आपसे पूछे गए हैं, तो ये प्रश्न आप ध्यान रखेंगे, चाहे ऊपर वाला करें चाहे नीचे वाला, दोनों में से एक ही करना है। पहले के उत्तर हम देख लेते हैं। गांधी और नेहरू के विचारों का तुलनात्मक वर्णन हम आपको बता दें, आप आसानी से एक एक मुद्दे को सुनने का प्रयास करेंगे। तो गांधी और किसके बारे में पूछ रहा है, नेहरू, चूँकि दोनों की बातें कही जाए तो लगभग दो को सेम ही है।
गांधी जी की बात की जाए तो गांधी जी के विचारों से नेहरू जी काफ़ी प्रभावित हुए हैं और उनके विचारों में काफ़ी हद तक समानता भी आप देखेंगे। दोनों ने भारत के विकास पर बल दिया है और दोनों राजनीतिक तथा आर्थिक स्वतंत्रता के लिए सुदृढ़ आधार बनाना चाहते थे। दोनों का शांति उपायों में अटूट विश्वास था। फिर भी अगर बात करें तो दृष्टिकोण में कुछ अंतर जरूर है इन दोनों के। आइए अब उन उन दोनों अंतरों की मतलब दोनों के बीच में जो अंतर है उनको समझते हैं, तुलनात्मक परीक्षण करते हैं दोनों के जो है विचारों का। तो पहली बात, पहला विचार देखिएगा दोनों में। गांधी जी की बात की जाए तो गांधी जी के विचार भारतीय दर्शन से अधिक प्रभावित थे एवं उनके आर्थिक विचार मौलिकता से पृथक नहीं थे। मौलिकता से पृथक किसके विचार नहीं थे? गांधी जी के विचार नहीं थे। गांधी जी के विचार भारतीय दर्शन से अधिक प्रभावित थे। जबकि नेहरू जी के विचार की बात की जाए, नेहरू जी चूँकि विदेश में पढ़े थे, यूरोप में पढ़े थे, इसीलिए नेहरू जी के विचारों पर पाश्चात्य देशों विशेष करके रूस की बात की जाए, अमेरिका की बात की जाए, जापान की बात की जाए, तो इन सभी देशों के विकास का शक्तिशाली प्रभाव जो था इनके ऊपर पड़ा। यद्यपि उन्होंने नैतिकता का बहिष्कार तो नहीं किया नेहरू जी ने, फिर भी कहा जा सकता है कि उनके विचारों में नेहरू जी के विचारों पर मौलिकता का प्रभाव था और इसी अर्थ में जीवन स्तर को ऊंचा उठाना चाहते थे ये। तो इन पर जहां खास करके गांधी जी की बात की जाए तो इन इन पर भारतीय दर्शन का पूर्ण प्रभाव था गांधी जी पर, जबकि नेहरू की बात की जाए तो इन पर पाश्चात्य देशों की, जैसे कि उनमें विशेष करके रूस, अमेरिका, जापान का प्रभाव दिखाई पड़ता है। दूसरा इनका दोनों का तुलनात्मक अध्ययन में आप लिखेंगे कि गांधी जी केंद्रीय उत्पादन के विरोध में थे। क्या गांधी जी केंद्रीय उत्पादन के विरोध में थे तथा वे कुटीर उद्योग की स्थापना करना चाहते थे। हमने शुरुआत में बताया कि कुटीर उद्योग की स्थापना करा, जो है उद्योगों के राष्ट्रीयकरण पर राष्ट्रीयकरण का उन्होंने क्या करा है, जो है समर्थन नहीं किया है, उसके विरोध मतलब विरोधी रहे हैं। तो गांधी जी केंद्रीय उत्पादन के विरोध में थे तथा कुटीर उद्योग की स्थापना करना चाहते थे। किंतु नेहरू की बात करें तो नेहरू जी ने देश के विकास के लिए बड़े उद्योगों को आवश्यक माना। यद्यपि साथ ही वे गांवों में कुटीर उद्योगों को भी स्थापित करना चाहते थे जो है नेहरू जी, ताकि ग्रामीण लोगों को रोजगार एवं आय के साधन उपलब्ध कराए जा सके। तो गांधी जी की बात की जाए तो गांधी जी राष्ट्रीय उद्योगों को बढ़ावा नहीं देना चाहते थे, केवल और केवल कुटीर उद्योगों पर ध्यान देने की बात कहते थे जनता से। जबकि नेहरू कुटीर उद्योगों पर भी, भी थोड़ा बहुत कम, जैसे तीस परसेंट यहाँ पर कुटीर उद्योगों पर, बाकी सत्तर परसेंट उनका जो फोकस रहता था वो बड़े उद्योगों की ओर था। ठीक, तो ये दो मतलब कि दूसरा तीस, दूसरी तीसरी बात क्या हो सकती है भाई, तीसरा तुलनात्मक परीक्षण देखिए। गांधी जी की बात की जाए तो गांधी जी ने मशीनों का विरोध किया। उनका विचार था कि मशीनों के प्रयोग से बेरोजगारी को बढ़ावा मिलेगा और आर्थिक सत्ता का भी केंद्र मतलब कि केंद्रीकरण होगा। किंतु नेहरू जी का विचार था कि देश के विकास के लिए एवं कृषि तथा औद्योगिक उत्पादन को बढ़ाने के लिए मशीनों का प्रयोग आवश्यक है। इस संबंध में नेहरू जी का दृष्टिकोण वैज्ञानिक था। ठीक, तो इस प्रकार से जैसे कि गांधी जी मानते थे कि अगर दस लोग जो है किसी कार्य को करते हैं और जब मशीन आ जाएगी तो वही मशीन जो है दस व्यक्तियों का कार्य अकेले करेगी, एक ही व्यक्ति कार्य करेगा, नौ व्यक्ति बाकी बेरोजगार हो जाएंगे। गांधी जी का ये मानना था। लेकिन नेहरू कहते थे कि क्या कहते थे भाई कि जो है जितने देर में दस लोग जो है एक घंटे में अगर कार्य करते हैं तो उससे ज़्यादा खपत होती है, मतलब कि ज़्यादा कम मात्रा में माल मिलता है, लेकिन अगर वही उतने देर जो है उतने व्यक्ति मशीन से कार्य करेंगे तो बहुत ज़्यादा सामान मिल जाएगा। तो ये चीज़ थी। चौथा इनका तुलनात्मक अध्ययन में आप लिख सकते हैं, गांधी जी की बात की जाए तो गांधी जी ने उत्पत्ति के साधनों पर सरकारी नियंत्रण को उचित नहीं माना कि उत्पत्ति के साधनों पर सरकार का नियंत्रण नहीं होना चाहिए। जबकि नेहरू जी की बात की जाए तो नेहरू जी की विचारधारा समाजवाद मतलब कि समाजवाद से प्रभावित थी और समाजवाद में खास करके स्कूल हो चाहे जो भी चीज़ हो वो सब क्या होगा भाई, वो सब समाजवाद में किसका होता है, सरकार का होता है। ठीक, तो समाजवाद के इससे प्रभावित थे और वे उत्पत्ति के साधनों पर सरकारी नियंत्रण के पक्ष में थे। तो इस प्रकार से चार जो है अंतर या चार तुलना आप कर सकते हैं गांधी जी की और नेहरू जी के विचारों की। हमने आपको बता दिया, लिख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, गांधीवाद की साम्यवाद से तुलना कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गांधीवाद, गांधीवाद की प्रश्न पूछा जा रहा है आपसे, गांधीवाद की साम्यवाद से तुलना कीजिए। तो भाई आचार्य विनोबा भावे की बात की जाए, इसका उत्तर आप लिखेंगे, आचार्य विनोबा भावे ने गांधीवाद और मार्क्सवाद में अंतर किया है, जबकि गांधीवाद मतलब कि गांधी जी ने कार्ल मार्क्स के सिद्धांतों को स्वीकार नहीं किया है। वे केवल उसी स्थिति में उसे स्वीकार करते थे जब उनके द्वारा हिंसा का सहारा नहीं लिया जाता। गांधी जी ने स्वयं लिखा है कि मैं खुद मार्क्स की पुस्तक कैपिटल को अच्छी तरह लिख सकता था, बशर्ते कि मुझे इतना जो है अध्ययन करने का मौका मिलता। तो गांधी जी ने बात कही, क्या कही कि जो है मैं खुद मार्क्स की पुस्तक जो कैपिटल है उसको अच्छी तरह से लिख सकता था, बशर्ते कि मुझे इतना जो है अध्ययन करने का मौका मिलता। गांधीवाद और साम्यवाद में जो है कुछ अंतर दिखाई पड़ते हैं जो कि मैं आपको बता दे रहा हूँ। पहला अंतर तो ये है गांधीवाद और साम्यवाद में कि उद्देश्य की प्राप्ति का साधन जो है दोनों का अलग-अलग है। ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे, उद्देश्य की प्राप्ति का साधन क्या है, दोनों का अलग-अलग है। अर्थात साम्यवादी क्रांति में विश्वास रखते हैं और इसी प्रकार आधार पर आर्थिक व्यवस्था में परिवर्तन लाना चाहते हैं। अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए हिंसात्मक उपायों का सहारा भी लेते हैं। उनका विश्वास है कि व्यक्तिगत संपत्ति की संस्था के दोषों को दूर नहीं किया जा सकता, ना ही पूंजीपतियों के विचारों में परिवर्तन संभव है। किंतु गांधी जी अपने आदर्शों की प्राप्ति के लिए सत्य और अहिंसा का मार्ग अपनाने के लिए पक्षधर थे। इसीलिए उन्होंने न्याय मतलब न्यास आधारित सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उनका विश्वास था कि पूंजीपतियों के हृदय में परिवर्तन किया जा सकता है और उन्हें यह समझाया जा सकता है कि सामाजिक उत्तरदायित्व तो अधिक महत्वपूर्ण है, जिसके लिए व्यक्तिगत लाभ की तिलांजलि दी जानी चाहिए। अर्थात जो मार्क्सवाद है वो कहता है कि अगर जो है सर्वहारा वर्ग अर्थात जो जो है जनता है अर्थात जो मजदूर वर्ग है उसको आगे बढ़ाने के लिए चाहे हिंसा का सहारा लेने पड़े तो हम लेंगे, ये मार्क्सवाद कहता है और उस पर हम जो है कोई चीज़ करेंगे। लेकिन गांधी जी कहते हैं कि हम अहिंसा का सहारा लेकर के और सत्य का सहारा लेकर के हम जो पूंजीपति वर्ग है अर्थात जो मालिक है उसके मनोभाव को भी बदल सकते हैं और वो हम लोगों को ज़्यादा पैसे देगा। इस प्रकार से गांधी जी का विचार था। तो दोनों के विचार में यहाँ पर एक प्रकार से तुलना हो गई। दूसरी तुलना ये कि राजनीतिक शक्ति में दोनों में एक प्रकार से तुलना की जा सकती है। साम्यवादी जो राजनीतिक शक्ति है, साम्यवादी जो है वो राजनीतिक शक्ति के केंद्रीकरण में विश्वास रखते हैं और उद्योगों को भी सरकार के हाथ में केंद्रित करना चाहते हैं। किंतु महात्मा गांधी जी ने राजनीतिक एवं आर्थिक शक्ति के विकेंद्रीकरण का समर्थन किया है। इसी आधार पर उन्होंने कुटीर उद्योगों का समर्थन तथा गाँवों में पंचायत की स्थापना करने पर बल दिया है। तो राजनीतिक शक्ति में इस प्रकार से आप तुलना कर सकते हैं। तीसरी तुलना आप कर सकते हैं मानवीय मूल्यों को लेकर के। साम्यवादी जो है वो भौतिक साधनों को अधिक मूल्य देते हैं और उन्हें आर्थिक तंत्र में नैतिकता पर कोई बल नहीं दिया है इन लोगों ने। दूसरे शब्दों में उन्होंने मानवीय मूल्यों की अवहेलना की है, किंतु गांधीवाद का आधार आध्यात्मिक है। उन्होंने अर्थशास्त्र का नैतिकता के साथ गहरा संबंध स्पष्ट किया है गांधी जी ने, और मानवीय मूल्यों के साथ ही गांधी जी ने उत्पादन के विकेंद्रीकरण का समर्थन करके मनुष्यों को आर्थिक आधार भी प्रदान किया है। और साम्यवाद प्रगतिवाद मतलब कि साम्यवाद भौतिक प्रगतिवाद को ही अपना लक्ष्य मानता है, लेकिन गांधी जी ने मात्र मौद्रिक एवं भौतिक उन्नति की तुलना में मनुष्य के नैतिक कल्याण को अपने मतलब अपना लक्ष्य बनाया है। तो ये बात ध्यान रखेंगे। और चौथा जो है इन दोनों में तुलना कर सकते हैं, उद्योग का पैमाना भी दोनों का अलग अलग रहा है। अर्थात साम्यवादी जो है बड़े पैमाने पर उद्योग की बात करते हैं, जबकि गांधी जी जो है क्या करते हैं, कुटीर उद्योगों पर ध्यान देते हैं। और कुटीर उद्योगों पर ध्यान कौन नहीं देता है, तो मार्क्सवाद अर्थात साम्यवादी नहीं देते। ओके, पांचवी बात यह है कि समाज का जो है स्वरूप भी दोनों में अलग अलग है। साम्यवादी एवं गांधीवादी दोनों में वर्गहीन समाज की स्थापना की बात कही गई है, किंतु दोनों में अंतर भी थोड़ा बहुत है। साम्यवादी जो लोग हैं वो वर्गहीन में श्रमिकों को प्रभुत्व देना चाहते हैं, किंतु वास्तव में वह वर्गहीन समाज नहीं होगा। ठीक, गांधी जी ने जिस वर्गहीन समाज की जो है बात कही है वह सही है। तो गांधी जी की जो वर्गहीन समाज है वो सही, जबकि मार्क्स का गलत है। ओके, छठवीं बात क्या है भाई, छठवीं बात व्यक्तिवादी स्वतंत्रता। साम्यवाद के अंतर्गत व्यक्तिवादी स्वतंत्रता बहुत ही सीमित रहती है और व्यक्ति तथा व्यक्ति की तुलना में समाज को अधिक महत्व दिया गया है। कहाँ पर? व्यक्तिवादी स्वतंत्रता मतलब कि साम्यवाद में। साम्यवादी की बात की है, साम्यवादी देश में मतलब देश से यह स्पष्ट हो जाती है, मतलब साम्यवादी देशों से स्पष्ट हो जाती है, किंतु गांधी जी की बात की जाए तो गांधी जी ने अपने विचारों में व्यक्ति को सर्वोपरि महत्व दिया है तथा व्यक्ति की स्वतंत्रता को आवश्यक माना है गांधी जी ने। ओके, इसी प्रकार से अलग अलग जो है चीज़ों में अंतर देख करके इन दोनों की तुलना की जा सकती है।
अगला प्रश्न देखिएगा, चौथा नंबर प्रश्न है, तिलक भारतीय अशांति के जनक थे, इस कथन की व्याख्या कीजिए। तिलक की बात की जाए जो है बाल गंगाधर तिलक, आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि तिलक भारतीय अशांति के जनक थे, इस कथन की व्याख्या कीजिए। तो आप लिखेंगे आसानी से, क्या लिखेंगे भाई, लिखेंगे। अब और करके दूसरा प्रश्न दिया है कि रानाडे के आर्थिक दर्शन पर प्रकाश डालिए, तो दोनों में से कोई एक प्रश्न करना है आपको। और तिलक की बात की जाए, तिलक भारतीय अशांति के जनक थे, इस कथन की व्याख्या आप सुनो आसानी से। तो भारत के राष्ट्रीय आंदोलनों में तिलक की बात की जाए तो तिलक द्वारा कई कार्य जो है किए गए जो कि एक विद्रोही के रूप में हमारे सामने आते हैं। बाल गंगाधर तिलक का उग्र राजनीतिक दृष्टिकोण प्रारंभ से ही विदेशी दासता से मुक्ति के लिए सभी प्राप्त उपायों का समर्थक था। उन्हें उग्रवादी लेखनी ने जो है उनके उग्रवादी लेखनी ने महाराष्ट्र में राजनीतिक हिंसा का वातावरण बना दिया था। वे क्रांतिकारियों के प्रशंसक थे, इसीलिए जो है सिरोल ने अपनी पुस्तक इंडियन ऑनेस्ट में लिखा है कि तिलक पहले व्यक्ति थे जिन्होंने हत्याओं को जन्म देने वाले वातावरण का निर्माण किया। ठीक, जबकि ब्रैंसन की दृष्टि से तिलक का उद्देश्य स्वराज्य या बम था। जॉन एस हॉलैंड के अनुसार तिलक शारीरिक शक्ति के प्रयोग में विश्वास करते थे। तिलक ने निरपेक्ष अहिंसा का भी मतलब कि का कभी समर्थन नहीं किया, जिसका प्रतिपादन जो है टाल स्टराय ने किया था। तिलक ने शिवाजी द्वारा अफजल खां की हत्या को उचित ठहराया था। एक दार्शनिक के रूप में तिलक ने जो है संकल्पों की शुद्धता को सर्वाधिक महत्व दिया और बताया कि वह आचरण नैतिकता की कसौटी कभी नहीं माना जा सकता। तो इस प्रकार से गांधी इनकी, इनकी बात की जाए तो एक व्यक्ति हैं डॉक्टर पुरुषोत्तम नागर, उन्होंने 1906 कहा कि 1906 ईस्वी में वे संवैधानिक आंदोलन को हास्यास्पद मानते थे, परंतु 1917 में वे संवैधानिक पद्धति की ओर झुक गए थे। कौन? ये जो बाल गंगाधर तिलक थे। तो इस प्रकार से कई बातें हैं जो कि इनको एक भारतीय अशांति के जनक के रूप में मतलब कि बताती हैं। हालांकि बाल गंगाधर तिलक उग्र विचारधारा के थे और बाल लाल बालपाल ये लोग जो है उग्र विचारधारा के मतलब उग्रवादी, मतलब उग्रवादी कहने का मतलब ये है कि उग्रवाद माने होते विचारधारा, ठीक है। तो मतलब एक उग्र मतलब कि एक नरम दल था, एक गरम दल था, तो ये गरम दल के नेता थे, ओके, कांग्रेस के। क्लियर होगी बातें, आगे समझते हैं। अगला प्रश्न है रानाडे के आर्थिक दार्शनिक मतलब कि रानाडे के आर्थिक दर्शन पर प्रकाश डालिए। रानाडे तो महादेव गोविंद रानाडे इनका पूरा नाम है। आप कैसे लिखेंगे भाई इनका दर्शन क्या था? तो महादेव गोविंद रानाडे को माल्थस, रिकार्डो और मिल के चिंतन का अच्छा ज्ञान था। एक व्यक्ति है माल्थस, रिकार्डो और मिल, ये तीन व्यक्ति हैं, इनके चिंतन अर्थात इनके विचारों को इन, इन, इन्होंने पढ़ा और उनके बारे में जाना, तो इनको ज्ञान था और उन्होंने इस धारणा का विरोध किया कि अर्थशास्त्र के नियम अपरिवर्तनशील होते हैं और उन्होंने अर्थशास्त्र की समस्याओं के संबंध में गतिशील आगमना आगमनात्मक तथा सापेक्ष पद्धति का समर्थन किया। किसने?
रानाडे जी ने। और रानाडे जी का विचार था कि एडम स्मिथ, रिकार्डो और मिल के समग्र विचारों को भारत की परिस्थितियों में लागू नहीं किया जा सकता, भले ही इन विचारों को ब्रिटेन में लागू किया गया हो। रानाडे ने ब्रिटिश संस्थापित अर्थशास्त्री की पद्धति तथा तात्विक निष्कर्षों को चुनौती नहीं दी, बल्कि उन्होंने यह बताया कि उनके सिद्धांत भारत में लागू किए जाने के योग्य नहीं हैं। जो बातें माल्थस कहते हैं, माल्थस की थ्योरी अर्थशास्त्र को लेकर के है, राना जो है रिकार्डो और मिल, ये सब अर्थशास्त्री हैं फेमस, और इनके जो विचार हैं वो भारत में लागू नहीं होते हैं, वहीं पर लागू होंगे। रानाडे जो थे उन्होंने भारत की भयंकर एवं घोर दरिद्रता के संबंध में गंभीर चिंतन किया और भारत की दरिद्रता को छह मुख्य कारण बताए थे। और छह कारण कौन कौन से, इसको आप लिख सकते हैं। इसमें पहला कारण लिख सकते हैं कि धन उत्पादन का एकमात्र साधन के रूप में कृषि पर निर्भर निर्भर रहना एक बड़ी कमी है भारत में। दूसरी बात क्या है कि औद्योगिक कारखानों में लोहे को लगाने के लिए पूंजी का की कमी जो है भारत में है। तीसरी बात यह है कि ऋण की पुरानी व्यवस्था यहाँ पर है। चौथी बात है कि जनसंख्या का विस्फोट अर्थात तीव्र गति से बढ़ती हुई जनसंख्या यहाँ की एक कमी है। और पांचवी इसकी कमी है कि साहस की कमी यहाँ पर है लोगों में। और छठवीं कमी क्या है भाई, परंपरागत सामाजिक व्यवस्था पर चलना ही ये सबसे बड़ी कमी। तो ये छह कारण बताए जो कि भारत में घोर दरिद्रता के कारण है। तो ये बात आप इनके दर्शन में इंक्लूड कर सकते हैं। वैसे और आगे लिख सकते हैं आपकी भारत की दरिद्रता का मुख्य कारण मात्र कृषि पर निर्भर कर रहना रहा है। किसानों की दशा काफ़ी भयावह थी उस समय और वे ऋण के बोझ के तले दबे हुए थे। ग्रामीण उद्योग पूंजी के अभाव में नष्ट हो रहा था। अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए रानाडे ने पूना में उन्नीस सौ मतलब अठारह सौ नब्बे ईस्वी में औद्योगिक सम्मेलन बुलाया। उन्होंने सुझाव दिया कि वर्तमान प्रणाली के स्थान पर इस प्रकार की व्यवस्था की जाए कि सरकार जमा धन को सहकारी बैंकों और नगर पालिकाओं को उधार दे दे, जिससे निजी व्यक्तियों को ऋण मिल सके और इस धन से लाभ उठाया सके। इस प्रकार से इन्होंने जो है कई कार्य किए। तो आर्थिक दर्शन जो है रानाडे जी का इस प्रकार से था कुछ, जो कि हमने आपके समक्ष कह सुनाया। ओके, पांचवा नंबर प्रश्न देखेंगे। पांचवा नंबर प्रश्न है, कौटिल्य के मंडल सिद्धांत का वर्णन कीजिए। मंडल सिद्धांत क्या भाई, मंडल सिद्धांत क्या है कौटिल्य का? कौटिल्य माने समझते हैं चाणक्य। चाणक्य चाणक्य का मंडल सिद्धांत क्या है भाई? चाणक्य का मंडल सिद्धांत क्या है? जो मनु का जो सप्तांग सिद्धांत है वही चाणक्य का मंडल सिद्धांत है। ओके, बात ध्यान रखेंगे। तो खास करके बात की जाए जो है प्राचीन राजनीतिक विचारकों के समान कौटिल्य ने भी राज्य के सात अंग बताए हैं और जिसे राज्य का सप्तांग सिद्धांत भी कहा गया है। कौटिल्य के अनुसार राज्य केवल उसी दशा में अच्छा कार्य कर सकता है जब ये सातों अंग परस्पर सहयोग एवं उचित रूप से अलग-अलग अपना कार्य करेंगे। और राज्य के सातों अंग कौन कौन से हैं भाई, हमने आपको समझा दिया पहले। पहला क्या है भाई, जो है स्वामी अर्थात जो है राजा। दूसरा क्या है भाई, दूसरा है आपका अमात्य। तीसरा क्या है जनपद। चौथा क्या है भाई दुर्ग। पांचवा क्या है कोष। और छठवां क्या है दंड। और सातवां कौन सा है आपका मित्र। तो ये सात जो है इन्होंने किस किसने बताया भाई, ये भी जो है कौटिल्य ने बताया, मनु ने भी इसको बताया था। तो ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, आपसे पूछेगा कि जो है साठ गुण नीति कौटिल्य के विचार की क्या है भाई? तो छह लक्षणों वाली जो है इन्होंने नीति बताई थी। एक संधि, दूसरा क्या विग्रह, तीसरा क्या यान, चौथा क्या आसन और पांचवा क्या संश्रय और छठवां दैदी भाव। तो ये सब भी ध्यान रखेंगे आप। तो कौटिल्य का मंडल सिद्धांत हो गया आपका, आपको दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। अगला प्रश्न है आपके समक्ष भाई। अगला प्रश्न है भीष्म द्वारा बताए गए महाभारत। प्रश्न क्या है? भीष्म द्वारा बताए गए महाभारत में राजनीतिक दायित्व का मतलब दायित्व पर प्रकाश डालिए। मतलब राजनीतिक दायित्व क्या रहा है मतलब भीष्म द्वारा बताए गए महाभारत में। तो इसको सुनिएगा, उत्तर को आसानी से देखने का प्रयास करेंगे भाई। आप लिखेंगे कि महाभारत में राजा और प्रजा दोनों अपने अपने उत्तरदायित्व में क्या हुए थे, बंधे हुए थे और इस व्यवस्था पर धर्म की छाप लाद मतलब लगा दी गई थी। प्रजा को राजा की आवश्यकता का विश्वास दिलाया गया है और राजा को कर्तव्य पालन की प्रेरणा दी गई है। अराजकता की दशा में लोगों का जीवन क्षणभंगुर होता है, कृषि व्यापार नष्ट हो जाते हैं, अकाल पड़ जाता है, विवाह संस्कार की व्यवस्था नष्ट हो जाती है, यज्ञ बंद हो जाते हैं, वेद और धर्म लुप्त हो जाते हैं। जब समाज राजा की छत्र छाया में रहता है, वहाँ लोग अपने घर के दरवाजे खुले छोड़कर चैन की नींद से सोते हैं और इसीलिए महाभारत में राजा को युग निर्माता कहा गया है। मानव समाज में राजा का अस्तित्व इसलिए ज़रूरी है ताकि समाज में अशांति मतलब शांति और व्यवस्था कायम रखी जा सके, संपत्ति की सुरक्षा हो, परिवार और सामाजिक संबंधों का निर्वाह होता रहे और लोग निर्वाह होकर के मतलब निर्बाध होकर के अपने धार्मिक और आर्थिक कार्यों को संपन्न कर सकें। अतः राजा अपने नागरिकों को अच्छे से अच्छे ज्ञान उपलब्ध कराने के लिए कटिबद्ध होता है। जो राजा अपनी प्रजा के लिए इतना बड़ा वरदान है, उसका सम्मान जो है भी ज़रूरी है। और अतः प्रजा को राजा के सामने उसी प्रकार नतमस्तक होना चाहिए जैसे शिष्य अपने गुरु के सामने नतमस्तक होता है। इस प्रकार से विभिन्न देवी देवता इंद्र के सामने नतमस्तक होते हैं। तो ये तमाम सारी बातें हैं जो कि भीष्म के द्वारा महाभारत के राजनीतिक सिद्धांतों में बताए गए हैं। ओके, आगे समझते हैं। छठवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष भाई, आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। क्या प्रश्न क्या है? आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है। प्रश्न क्या है? आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए भाई। तो प्रमुख विशेषता क्या रही है? तो आधुनिक भारतीय चिंतन की बात की जाए तो आधुनिक भारतीय चिंतन का कार्यकाल कब से प्रारंभ हुआ, यह एक विवाद का विषय बना हुआ है। और समान रूप से बात की जाए अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों से लेकर के वर्तमान समय तक के भारतीय सांस्कृतिक एवं सामाजिक एवं राजनीतिक चिंतन को आधुनिक कहा गया जाता है। आधुनिक भारतीय चिंतन जो है प्राचीन भारतीय चिंतन से बिल्कुल मतलब कि कुछ भिन्न आपको दिखाई पड़ेगा।
पहला विचार ये है, इसमें आधुनिक भारतीय चिंतन की जो है विशेषता में पहली विशेषता है धार्मिक, मतलब धार्मिक एवं सामाजिक सुधार आंदोलन इसमें चले गए, चलाए गए। जैसे कि इसमें ब्रह्म समाज की स्थापना हो, आर्य समाज की स्थापना, रामकृष्ण मिशन हो गया, थियोसॉफिकल सोसाइटी, इन सभी का कार्य जो है किया गया, बढ़िया कार्य था। ओके, दूसरा क्या भाई, आधुनिक भारतीय राजनीतिक मतलब राजनीतिक चिंतन की जो प्रमुख विशेषता, दूसरी विशेषता ये है उदारवाद का समर्थन किया गया है। जैसे कि उदारवाद के समर्थन में दादा भाई नौरोजी हो गए, सुरेंद्रनाथ बनर्जी हो गए, गोपाल कृष्ण गोखले जी हो गए, ये सब जो है आधुनिक विचारक संविधान, संसदीय लोकतंत्र एवं स्थानीय स्वशासन का भारतीयकरण करने के पक्षधर में रहे हैं। और तीसरी विशेषता आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की ये है कि उग्रवादी विचारधारा रही है। ठीक है, उग्रवादी विचारधारा में जैसे कि लाल बाल पाल अरविंद घोष ये सब आते हैं। ओके, चौथी विशेषता जो रही है आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन में, वो चौथी विशेषता ये है कि धर्म और राजनीति का समन्वय इसमें है। ओके, धर्म और राजनीति का समन्वय है इसमें। और पांचवी बात यह है, पांचवी विशेषता इसकी ये है कि उदारवाद एवं उग्रवाद का समन्वय भी इसमें दिखाई पड़ता है। इस धारा के प्रमुख विचारक अरविंद घोष, रविन्द्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, और उसके बाद में बात की जाए तो इसमें मानव गरिमा, व्यक्तित्व स्वतंत्रता, मतलब व्यक्तिगत स्वतंत्रता, शोषण का विरोध, विश्व बंधुत्व, धार्मिक सहिष्णुता, इस आदि विचारकों से युक्त चिंतकों ने भारत को नवीन दिशा दी। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की प्रमुख विशेषताएं हमने आपके समक्ष रख दी। अगला प्रश्न देखेंगे और करके दिया है, मनु के महत्व एवं योगदान की विवेचना कीजिए। मनु के महत्व एवं योगदान की विवेचना कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, एग्जाम्स में आ सकता है। ओके, मनु, मनु के महत्व एवं योगदान की विवेचना कीजिए। तो प्राचीन भारतीय राजनीतिक विचारक मनु ने मनुस्मृति में जो विचार व्यक्त किए हैं उसे आधुनिक समय में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में मनु के योगदान का अध्ययन हम इस प्रकार से कर सकते हैं। पहली बात आप ध्यान से सुनिएगा। पहली बात क्या है भाई मनु के बारे में, मनु का महत्व और योगदान आप लिख सकते हैं। पहला कि मनु ने राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत को स्वीकार किया है, लेकिन राजा को निरंकुश अधिकार नहीं दिया है इन्होंने। मनु के अनुसार राजा धर्म के अधीन रहे, ये बात पहली बात किसने बताई, मनु ने बताई है। दूसरी बात बताई कि मनु पहले विचारक ऐसे रहे हैं जिन्होंने अराजकता का अंत करके एक न्यायप्रिय राज्य की स्थापना पर बल दिया। तीसरी बात यह है कि मनु एक ऐसे कानूनवेत्ता थे जिन्होंने मानव जीवन के नियमों की एक ऐसी श्रृंखला प्रस्तुत की जिसे अपना करके सुव्यवस्थित जीवन व्यतीत किया जा सके। चौथी बात यह है, चौथी विशेषता और योगदान या महत्व इसका ये है कि मनु ने राजा का कर्तव्य जनता के हितों के लिए कार्य करना बताया है, जिसने मतलब जिससे जनता के अधिकारों की रक्षा हो सके। और पांचवा इनका योगदान ये है और महत्व है कि मनु ने प्रशासनिक व्यवस्था, कर व्यवस्था, न्यायिक प्रशासन और विदेश नीति पर जो विचार व्यक्त किए हैं वो इतने यथार्थ है कि यदि आधुनिक राज्य उन सिद्धांतों का पालन करे तो सच्चे अर्थ में लोक कल्याणकारी राज्य के आदर्श की प्राप्ति की जा सकती है। ओके, और छठवीं बात इन्होंने बताई कि मनु ने जो जो है वांग गुण्य नीति बतलाई है, आज सभी देशों की विदेश नीति का महत्वपूर्ण सिद्धांत वो बनी हुई है। ओके, ये कई प्रकार की बातें थी जो हमने आपको बता दी। तो अब इतना उत्तर अगर आप लिख देते इसके तो सफिशिएंट उतना जो काफ़ी था। अब आगे बढ़ते हैं हम और अभी मुद्दों को समझने का प्रयास करते हैं। आपको बता दें एग्जाम्स में कि अब जो है दीर्घ उत्तर टाइप के जो प्रश्न है ये आपके परीक्षा की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसमें अगर इन प्रश्नों को आपने तैयार कर लिया निश्चित तौर पर आपके अलग से कहीं से प्रश्न नहीं आएंगे। यहाँ पर से आपको केवल दो प्रश्न के उत्तर देने हैं। खंड सा है ये, पाँच सौ शब्दों में आपको उत्तर देना है, बात ध्यान रखेंगे। अब सातवां नंबर प्रश्न है कि भा, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम से बन सकता है प्रश्न, तो आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। आपके सीरीज वगैरह में दिए जाए तो वैसे मिलेगा, तो इसलिए हमने जो है इसका उत्तर मैं नहीं बताने का प्रयास करूँगा क्योंकि पाँच सौ शब्द का उत्तर जो है बहुत बड़ा हो जाएगा। ओके, अब किसी दिन मैं इस सभी पर वीडियो आपको पर्सनली टाइप बना दूंगा कि एक एक वीडियो सभी पर बन जाए चैप्टर वाइज। ओके, तो आपके क्लियर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण की पूर्व मतलब कि पूर्ण क्रांति का सिद्धांत भ्रमित करने वाला है। जयप्रकाश नारायण की पूर्ण क्रांति का सिद्धांत भ्रमित करने वाला है, व्याख्या कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम से में आ सकता है। अगला प्रश्न है, नौवां नंबर देखेंगे, भारतीय राजनीतिक चिंतन के क्षेत्र में शुक्र के योगदान का मूल्यांकन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम में लगातार आता है। अगला प्रश्न आपके समक्ष दसवां नंबर प्रश्न है कि गांधी जी के प्रमुख राजनीतिक विचारों का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम्स में लगातार आता है। अगला प्रश्न है वहीं पर देखेंगे, विवेकानंद के सामाजिक एवं राजनीतिक विचारों की व्याख्या कीजिए। सबसे पहले विवेकानंद के बारे में कुछ बताएंगे, उसके बाद में विवेकानंद के सामाजिक विचार लिखेंगे, उसके बाद में हेडिंग डालेंगे विवेकानंद के राजनीतिक विचारों के। इस प्रकार से आप बता दीजिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, सारे के सारे प्रश्न आपके हो जाएंगे और अच्छे अंक आपको प्राप्त होंगे। इससे पहले बता दूं कि ये बी तृतीय वर्ष का हिंदी साहित्य का पेपर अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो बी तृतीय वर्ष का हिंदी साहित्य का Paper-2 भी आपके समक्ष अवेलेबल करवा दिया गया है। तो आप लोग बी क्लास अगर नहीं देखें, जिनकी हिंदी अगर विषय वस्तु है तो आप इस वीडियो को देख लीजिएगा, अवेलेबल है आपके यूट्यूब चैनल पर ही। ओके, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए, धन्यवाद।